So hello guys, good morning, कैसे हो आप सब? आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल I will पर, जिसमें कि हम करे थे vision ias की टेस्ट सीरीज और आज हम आ जाते हैं अपने नेक्स्ट डे के जो भी विजन का टेस्ट है उस पर, ठीक है, और उसके क्वेश्चंस पे आ जाते हैं। ये हमारा पार्ट सेकंड है, तो हमारा ये टेंथ टेस्ट है और उसका पार्ट सेकंड चल रहा है, ठीक है, मेरे ख्याल से आपको पता होगा। और ये किस चीज़ का टेस्ट है, polity का टेस्ट है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। आपको वीडियो अच्छी लगती है लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स में शेयर भी कर देना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आपको क्या करना है, आप, आपको हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको कहाँ मिलेगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, ठीक है। तो हर एक हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का लिंक, ठीक है। तो वहां से आप डाउनलोड कर सकते हो हमारे जो भी ये टेस्ट है इसको, ठीक है, अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। आज का फर्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, which of the following organisations has recently launch tropospheric emissions monitoring of pollutions. ये टेम्पो जो इनिशिएटिव है ये किसने लॉन्च किया, किस ऑर्गेनाइजेशन ने लॉन्च किया, जल्दी बताओ भाई। अगर आपको uh, आपने करंट अफेयर्स पढ़े होंगे तो आपको पता होगा किसने लॉन्च किया है। ये ये किया है नासा ने लॉन्च, नासा ने लॉन्च किया है। ये क्या करेंगे, स्पेस से, स्पेस से आपके पोल्यूशन को मापेंगे, ठीक है। स्पेस बेस्ड ऑब्जर्वेटरी लगाई जाएगी, वहां से पोल्यूशन को मापा जाएगा, ठीक है, एटमॉस्फेयर में कितना पोल्यूशन है। तो ये है, तो क्वेश्चन नंबर 51 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें किसको, किसके बारे में हमारा, किसके बारे में, ग्रेविटी बैटरीज के बारे में, ग्रेविटी बैटरीज के बारे में। तो सबसे पहले है they can harness and store energy from gravitational waves. तो याद रखना ग्रेविटी बैटरीज हार्नेस नहीं कर सकते हैं ग्रेविटेशनल वेव्स से एनर्जी को, ठीक है, हार्नेस नहीं कर सकती, ये केवल स्टोर करने के लिए होती है। ग्रेविटी बैटरी स्टोर करने के लिए होती है, जो भी पोटेंशियल एनर्जी एक्वायर होती है हमें ग्रेविटेशनल वेव से, उसको स्टोर करते हैं, ठीक है। सेकंड बोल रहे हैं abandoned and decommission mines could be turn into gravity mines. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, अबंडेंट और जो डिकमीशन माइंड होती है वो ग्रेविटी जो बैटरीज है उसमें टर्न हो सकती हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये न्यूज में क्यों, क्योंकि यूएस और चाइना तो मैसिव ग्रेविटी बैटरीज बना रहे हैं, इसलिए ये न्यूज में है। तो हमें बतानी थी करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट आपको दिखी केवल सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, बी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हमारा किसके बारे में, commission for agricultural cost and prices के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले बोले हैं it was established as an advisory body under the ministry of finance. तो आप सभी को पता होना चाहिए बिल्कुल ये एडवाइजरी बॉडी है, लेकिन क्या commission for agricultural cost and prices क्या मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंडर है? बिल्कुल भी नहीं। किसके अंडर है? Ministry of agriculture and farmer welfare के अंडर है। किसके अंडर है? Ministry of agriculture and farmer welfare के अंडर ये मिनिस्ट्री आती है, बहुत इंपॉर्टेंट मिनिस्ट्री है। सेकंड है it is an expert body that recommends the MSP. देखो बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल ये रिकमेंड करती है एमएसपी को, बिल्कुल ये बॉडी क्या है, ये एक्सपर्ट बॉडी है जो एमएसपी को रिकमेंड करती है। किसको, किसको? Cabinet committee on economic affairs को। Cabinet committee on economic affairs कहाँ पे पढ़ी है? इकोनॉमिक्स में पढ़ी होगी आपने, ठीक है। ये ये कहाँ पे, उसमें भी पढ़ी होगी, कहीं पे भी पढ़ी होगी, ठीक है। इसको हेड कौन करते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट बॉडी है, इसको कौन हेड करते हैं? पीएम हेड करते हैं हमारे, ठीक है। तो ध्यान रखना इसको कौन हेड करते हैं, पीएम हमारे इसको हेड करते हैं। तो cabinet committee on economic affairs का आपको पता चल गया। तो एमएसपी को कौन वो करता है, आ, एक सेकेंड, ठीक है, तो बता दिया तो रिकमेंड कौन करता है, सीएसीपी, और फाइनल अप्रूवल कौन देता है, सीसीईए, ठीक है, इसके हेड कौन होते हैं, पीएम, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही, सेकंड स्टेटमेंट बिल्कुल सही दे रखी है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमें रॉन्ग दे रखी है, तो हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट। करेक्ट आप दिख रही है केवल और केवल सेकंड स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से आपको ये समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 53 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, तीन स्टेटमेंट्स दे रखे हैं, पता नहीं किसके बारे में। सबसे पहले है for the enlargement of jurisdiction of state public service commission the state legislative assembly and council share equal powers. देखो भाई, आपको सबसे पहले तो जो वो है ना स्टेट लेजिस्लेटिव वाले चैप्टर उसमें मिलेगा स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल, कहाँ पे उनके इक्वल पावर्स हैं, कहाँ पे स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली और स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल की इक्वल पावर नहीं है, ठीक है, वहाँ पे आपको मिलेगा। तो इक्वल पावर के बारे में पूछा है, बोल रहे हैं कि अगर हमें स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का ज्यूरिडिक्शन इंक्रीज करना है तो इक्वल पावर्स होती हैं दोनों की, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही दे रखी है, बिल्कुल इक्वल पावर्स होती हैं। सेकंड बोल रहे हैं when an ordinary bill which has originated in state legislative council was sent to the assembly. देखो अगर कोई भी ऑर्डिनरी बिल, देखो बिल्कुल ऑर्डिनरी बिल लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस हो सकता है, ये इक्वालिटी है, याद रखना। ऑर्डिनरी बिल किसी भी लेजिस्लेटिव काउंसिल में इंट्रोड्यूस हो सकता है, ये इक्वालिटी होती है असेंबली से, बिल्कुल। आ, लेकिन वो मान लो कि असेंबली में भेजा, ठीक है, पास करके उन्होंने असेंबली में भेज दिया, भेज दिया, अगर वो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया असेंबली ने, तो बोल रहे हैं कि bill is sent to the council for reconsideration, बिल्कुल भी नहीं। अगर असेंबली ने बिल को रिजेक्ट कर दिया तो ये बिल रिजेक्टेड ही माना जाएगा, ये डेड हो जाएगा यहाँ पे बिल, इसका आगे कुछ नहीं होने वाला, ठीक है, तो ये डेड हो जाएगा बिल। तो ये स्टेटमेंट हमें रॉन्ग दे रखी है। थर्ड बोल रहे हैं the state legislative assembly has no effective say in ratification of constitutional amendment bill, बिल्कुल लेजिस्लेटिव असेंबली का, स्टेट लेजिस्लेटिव सॉरी काउंसिल का कोई भी से नहीं होता है किसमें, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल को पास करने में, रेटिफिकेशन में, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, कोई रोल नहीं होता है। ऐसे ही मनी बिल में भी इनका कोई रोल नहीं होता है, ठीक है। मनी बिल को भी फाइनली कौन डिसाइड करता है, जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली होती है उसके स्पीकर डिसाइड करते हैं, ठीक है, ध्यान रखना। तो मनी बिल के केसेस में भी इसमें बहुत कम पावर होती है, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल में कम पावर होती है, प्रेसिडेंट के इलेक्शन में भी इनका कोई रोल नहीं होता। ये काफ़ी सारी चीज़ें ऐसी हैं जिसमें इनका रोल नहीं होता है, ठीक है। तो प्रेसिडेंट के जो इलेक्शन है उसमें भी इसका बहुत कम रोल होता है। तो किसी भी बिल को ये केवल और केवल फॉर, मतलब नॉर्मल बिल को भी ये नॉर्मल बिल में भी इनकी पावर नहीं है। अगर नॉर्मल बिल को भी असेंबली रिजेक्ट कर देती है तो वो रिजेक्ट माना जाता है। वैसे भी मतलब जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है वो किसके विल पे रहती है, असेंबली के विल पे, स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली के विल पे ही ये एस्टेब्लिश की जाती है काउंसिल। अगर असेंबली बोल दे पार्लियामेंट को कि भाई इसको डिसमिस कर दो तो ठीक है, तो पार्लियामेंट इसको डिसमिस कर देगी, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये है काउंसिल के बारे में, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल के बारे में। तो थर्ड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है। हमें बतानी है कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट स्टेटमेंट, ठीक है। तो करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो आपको दिख रहा होगा करेक्ट स्टेटमेंट कितने हैं, केवल दो स्टेटमेंट करेक्ट है, एक स्टेटमेंट जो है वो हमारी इसके बारे में रॉन्ग है, ठीक है। और भी काफी सारी चीजें हैं जहाँ पे स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल की इक्वल पावर होती है, जैसे मैंने बताया इंट्रोडक्शन ऑफ ऑर्डिनरी बिल, ठीक है, ऑर्डिनेंसेस को वो करने में, अप्रूव करने में, मान लीजिए गवर्नर ने कोई ऑर्डिनेंस इशू की तो उसको अप्रूव करने में भी इनका इक्वल रोल होता है, ठीक है।
तो ऑर्डिनेंस को इश्यू कराने में, ऑर्डिनरी बिल्स को करने में, और इसके बाद क्या बोलते हैं, अगर हमें रिकंसिडरेशन मतलब क्या बोलते हैं रिपोर्ट्स को कंसिडर करना है, कोई मतलब मान लो किसी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन ने कोई रिपोर्ट दी उसको कंसिडर करना है, तो उसमें भी स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल की इक्वली मतलब वो होती है, वैल्यू होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें मिनिस्टर का सिलेक्शन, देखो वो लेजिस्लेटिव असेंबली से भी हो सकता है, स्टेट लेजिस्लेटिव काउंसिल से भी हो सकता है, याद रखना मिनिस्टर्स कहीं से भी हो सकते हैं, किसी भी हाउस के मेंबर्स हो सकते हैं, ठीक है, असेंबली के भी मेंबर्स हो सकते हैं, काउंसिल के भी मेंबर्स होते हैं मिनिस्टर्स, ठीक है। ज्यूरिडिक्शन का मैंने आपको बता दिया। नो कॉन्फिडेंस मोशन के लिए अनइक्वल पावर है, नॉन कॉन्फिडेंस मोशन केवल और केवल असेंबली में आ सकता है उसके लिए, क्योंकि रिस्पॉन्सिबल नहीं होते जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर होते हैं वो, ठीक है। तो ये हमारे कुछ इक्वल और अनइक्वल पावर याद रखना है इनको। क्वेश्चन नंबर 44, सॉरी 54 आंसर हो गया हमारा बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में किसके बारे में बताना है, पब्लिक और प्राइवेट बिल के बारे में। सबसे पहले पब्लिक बिल, दूसरा बोल रहे हैं प्राइवेट बिल। सबसे पहले the public bill is introduced by minister whereas private bill can be introduced by any member of the parliament other than the minister. तो आप सभी को पता है बिल्कुल भाई पब्लिक बिल जो है वो मिनिस्टर इंट्रोड्यूस करते हैं और जो प्राइवेट मेंबर, जो प्राइवेट बिल है उसको मिनिस्टर के अलावा कोई भी मेंबर जो है वो इंट्रोड्यूस कर सकता है। पब्लिक बिल मेनली गवर्नमेंट के पॉलिसीज को बताता है कि गवर्नमेंट क्या चाहती है। प्राइवेट बिल मेनली अपोजिशन की उसको बताता है, मेनली अपोजिशन मेंबर्स इंट्रोड्यूस करते हैं और अपोजिशन के स्टैंड को बताता है कि वो क्या सोच रहे हैं। और मान लो कि पब्लिक बिल को डिफीट कर दिया, मान लो पब्लिक बिल डिफीट हो गया, तो इससे क्या होगा, इससे हो सकता है कि भाई जो काउंसिल ऑफ मिनिस्टर उसको भी रिजाइन करना पड़ जाएगा क्योंकि वो भी पास नहीं कर पाए। प्राइवेट मेंबर बिल के अगर रिजेक्ट हो जाए कोई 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 कुछ नहीं हो सकता इससे, ठीक है, कोई कुछ नहीं होगा। सेकंड बोल रहे हैं introduction of public bill require seven days notice. देखो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, पब्लिक बिल के इंट्रोडक्शन के लिए आपको सेवन डे का नोटिस देना पड़ेगा, लेकिन प्राइवेट बिल के लिए आपको कितने का देना पड़ेगा, याद रखना एक महीने का नोटिस देना पड़ेगा। कितना, एक महीने का नोटिस देना पड़ेगा, ना कि पंद्रह दिन का। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या दे रखी है, रॉन्ग दे रखी है। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग दे रखी है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट दे रखी है, तो हमें अपने करेक्ट स्टेटमेंट तो दिख रही है आपको, करेक्ट स्टेटमेंट, केवल एक स्टेटमेंट हमारी इसके बारे में करेक्ट है और सारी हमारी रॉन्ग है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। मेरे ख्याल से आपको पब्लिक और प्राइवेट बिल के बारे में समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी आंसर हो गया ए। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हमें बताना है किसके बारे में, प्रोटॉन बीम थेरेपी के बारे में। किसके बारे में, प्रोटॉन बीम थेरेपी के बारे में क्या स्टेटमेंट सही है, सही बतानी है, ठीक है। देख लेते हैं। सबसे पहले हम बोल रहे हैं कि इसमें एक्सरे का यूज होता है कैंसर सेल को टारगेट करने के लिए, तो याद रखना प्रोटॉन बीम थेरेपी में इसलिए तो बोल रहे हैं प्रोटॉन बीम, प्रोटॉन्स का यूज होता है ना कि एक्सरे का, तो ये स्टेटमेंट तो बिल्कुल रॉन्ग है। और ये प्रोटॉन है तो ये क्या है, क्या कीमोथेरेपी, क्या इसमें दवाई थोड़ी ना दी जा रही है, कीमोथेरेपी नहीं है, ये क्या है, एक रेडिएशन थेरेपी है, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना कि ये प्रोटॉन बीम थेरेपी क्या है, एक रेडिएशन थेरेपी है, रेडिएशन के थ्रू आपको इलाज किया जाता है। तीसरी बोल रहे हैं it is high risk of side effect. देखो इसमें साइड इफेक्ट काफी ज्यादा कम होते हैं क्योंकि इसका प्रिसीजन बहुत ज्यादा हाई होता है। देखो रिस्क इसमें क्या होते हैं, काफी ज्यादा कम होते हैं <clears throat> ट्रेडिशनल रेडिएशन थेरेपी से, क्योंकि देखो ट्रेडिशनल रेडिएशन थेरेपी मान लो कि यहाँ पे कैंसर, ये यहाँ पे कैंसर सेल है, ठीक है, तो एक्सरे ऐसे ऐसे इस पूरे एरिया पे चली जाएगी, लेकिन प्रोटॉन बीम क्या जाएगा, सीधा इस पे जाएगा, इस कैंसर सेल पे। तो सबसे मतलब इस मतलब ज्यादा रिस्क साइड इफेक्ट किसके हैं, एक्सरे वाले के ज्यादा साइड इफेक्ट है as compare to proton beam के, क्योंकि प्रोटॉन बीम डायरेक्ट उस पर प्रिसाइजली उसी पे अटैक करता है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि it delivers a more precise dose of radiation compare to conventional radiation therapy, ठीक है, इसलिए इसको ज्यादा मतलब इफेक्टिव माना जाता है कैंसर के ट्रीटमेंट में, ठीक है। तो प्रोटॉन बीम थेरेपी क्यों इंपॉर्टेंट है ये आपको पता चल गया। तो क्वेश्चन नंबर 56 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। मेरे ख्याल से अच्छे से समझ में आ रहे होंगे आपके क्वेश्चन, ठीक है, और समझ में आ रहे हैं तो क्या करना है आपको, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो और वीडियो को लाइक कर लो, और जितने भी आपके क्वेश्चन हो आपको क्या करना है लास्ट में कमेंट बॉक्स में कमेंट भी करने हैं सारे, ठीक है। फिर आ जाते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर 57। 57 में हमें बताना है, मैंने चेंज कर दी क्या स्क्रीन, सॉरी, चाइमेरा का मतलब क्या होता है, चाइमेरा का मतलब बताना है, जल्दी बताओ भाई, चाइमेरा का मतलब क्या होता है, जल्दी बताओ, ठीक है। इसका मतलब होता है ऑर्गेनिज्म जिनके सेल दो या दो से ज्यादा जाइगोट से ड्राइव होते हैं उनको बोलते हैं चाइमेरा, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर 57 आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा स्टेटमेंट वन दे रखी है, स्टेटमेंट टू दे रखी है, देख लेते हैं भाई। सबसे पहले बोले six fundamental rights under article 19 can be suspended only when the national emergency is declared on the ground of war, external aggression and not on the ground of armed rebellion. बोल रहे हैं कि सिक्स फंडामेंटल राइट्स जो आर्टिकल 19 के अंडर दिए गए हैं वो केवल तब सस्पेंड होंगे जब नेशनल इमरजेंसी डिक्लेयर होगी, वो भी किसके अंडर, वॉर और एक्सटर्नल एग्रेशन के अंडर, ना कि इंटरनल, ना कि आर्म्ड रेबिलियन के अंडर, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट क्या दे रखी है, बिल्कुल सही दे रखी है, बिल्कुल सही दे रखी है, ठीक है। याद रखना, आपने पढ़ा होगा ना आर्टिकल 358, आर्टिकल 358 और आर्टिकल 359 किससे रिलेटेड है, फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड है कि फंडामेंटल राइट्स का क्या होगा जब नेशनल इमरजेंसी लगेगी। जब नेशनल इमरजेंसी लगेगी तो फंडामेंटल राइट्स का क्या होगा, ये कहाँ कहाँ दिया गया, आर्टिकल 358 में दिया गया, आर्टिकल 359 में दिया गया। आर्टिकल 358 में क्या दिया गया कि आर्टिकल 358 में बताया गया कि भाई आर्टिकल 358 में ये बताया गया कि भाई अगर नेशनल इमरजेंसी लगती है तो आर्टिकल 19 ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाएगा आर्टिकल 19। लेकिन ये नेशनल इमरजेंसी किस बेसिस पे लगनी चाहिए, एक्सटर्नल इमरजेंसी होनी चाहिए, इंटरनल इमरजेंसी नहीं होनी चाहिए, मतलब आर्म्ड रेबिलियन नहीं होना चाहिए, केवल एक्सटर्नल वार और एक्सटर्नल एग्रेशन होना चाहिए, तभी मतलब जो है ये फंडामेंटल राइट्स जो होंगे वो सस्पेंड होंगे, ठीक है, आर्टिकल 19 वाले। आर्टिकल 359 में क्या बोला गया, अदर मतलब फंडा मतलब नेशनल इमरजेंसी में फंडामेंटल राइट्स का क्या होगा अदर देन आर्टिकल 19, क्योंकि आर्टिकल 19 के बारे में तो आर्टिकल 358 में आ गया, आर्टिकल 359 में अदर आर्टिकल्स के बारे में है, ठीक है, तो उनका क्या होगा, तो याद रखना अदर राइट्स ऑटोमेटिकली यहाँ पे सस्पेंड नहीं होंगे। इसमें क्या होगा, केवल प्रेसिडेंट को पावर मिल जाएगी कि वो उन आर्टिकल्स को क्या कर सकते हैं, सस्पेंड कर सकते हैं, एक्सेप्ट आर्टिकल 20 और 21 उनको छोड़ के जो प्रेसिडेंट है वो किसी भी मतलब जो फंडामेंटल राइट्स हैं उसको सस्पेंड कर सकते हैं, ये राइट मिल जाता है प्रेसिडेंट को, ठीक है, आर्टिकल 359 के अकॉर्डिंग। इसका मतलब ये चीज समझ में आ गई। और पहली बात 350 जो ये जो 358 है ये एक्सटर्नल और केवल एक्सटर्नल इमरजेंसी के केस में अप्लाई होगा, इंटरनल में अप्लाई नहीं होगा। लेकिन आर्टिकल 359 चाहे एक्सटर्नल हो चाहे इंटरनल हो, दोनों ही इमरजेंसी में अप्लाई होंगे। मतलब प्रेसिडेंट को दोनों में ही पावर मिल जाएगी उन उन आर्टिकल्स को सस्पेंड करने की, ठीक है। समझ में आ गई? तो ये तो समझ में आ गया। सेकंड स्टेटमेंट क्या बोल रहे हैं कि article 359 of the Indian constitution deals with suspension of fundamental rights guaranteed by article 19। अभी बताया आर्टिकल 19 के अलावा जितने आर्टिकल हैं उनसे डील करता है आर्टिकल 359। तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, और ऐसा केवल एक ही ऑप्शन में होता है जो ये वाले स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है। First correct, second incorrect, answer क्या हो गया हमारा सी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना इसको। तो क्वेश्चन नंबर ये वाला क्वेश्चन नंबर फिफ्टी हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। और नेक्स्ट क्वेश्चन पे आने से पहले नेशनल इमरजेंसी कभी लगी भी है क्या? आप सभी को बताना चाहिए, बिल्कुल भी नेशनल इमरजेंसी तीन बार लगी है। कब? 1962 में लगी थी, ठीक है, 71 में लगी थी, ठीक है, 75 में लगी थी। तो ये 19 तीन बार हमारी नेशनल इमरजेंसी लगी है, याद रखना, ठीक है। तो उसमें फंडामेंटल राइट्स का क्या होता है, वो कहाँ दिए गए हैं, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे। क्वेश्चन नंबर 59 हमारा किसके लिए? यूनियन एग्जीक्यूटिव्स के लिए। किसके लिए? यूनियन एग्जीक्यूटिव। देख लेते हैं। सबसे पहले बोले कैबिनेट सेक्रेटरी जो होते हैं वो सिविल सर्विसेज के हेड होते हैं, बिल्कुल भाई हेड होते हैं, सबको पता है। कैबिनेट सेक्रेटरी जो है वो प्राइम मिनिस्टर के अंडर काम करते हैं, बिल्कुल भी उन्हीं के अंडर काम करते हैं। दोनों ही स्टेटमेंट सही दे रखे हैं, तो हमें बतानी गलत स्टेटमेंट, गलत कोई है क्या? कोई भी नहीं है, तो आंसर हमारा क्या होगा? डी, ठीक है। बिल्कुल इसमें तो कुछ था नहीं, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाता है? डी, कैबिनेट सेक्रेटरीट के बारे में आसान क्वेश्चन था, ठीक है। तो और ये कैबिनेट सेक्रेटरी की उसमें कितनी आती है? ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस में इलेवंथ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी नाइन आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है commission for conservation of Antarctic marine living resources के बारे में, ठीक है भाई, देख लेते हैं। सबसे पहले बोले global environment facility act as principal financial arm for this commission. Second बोले India is not member of this commission. तो देखो सबसे पहले आपने अंटार्कटिक के बारे में पढ़ा होगा। सबसे पहले तो आपने एक एक ट्रीटी का नाम पढ़ा होगा जिसका नाम है अंटार्कटिक ट्रीटी, मेरे ख्याल से तो पढ़ा होगा, ठीक है। अंटार्कटिक ट्रीटी बहुत फेमस ट्रीटी है, उसी में आती है ये, ये जो है उसी का पार्ट है, ठीक है। ये एक कन्वेंशन उसी के अकॉर्डिंग उसी के अंदर हुआ था, अंटार्कटिक ट्रीटी के अंदर ही, ठीक है। तो अंटार्कटिक ट्रीटी के बारे में आपने पढ़ा होगा। अंटार्कटिक ट्रीटी कब हुई थी आपको पता है? अंटार्कटिक ट्रीटी कब हुई थी? 1959 में हुई थी, ठीक है। 1959 में हुई थी। और फोर्स में कब आई थी अंटार्कटिक ट्रीटी? 1961 में फोर्स में आई थी, ध्यान रखना। 1959 में ट्रीटी हुई थी, 1961 में ये फोर्स में आई थी अंटार्कटिका को डीमिलिटराइज जोन बनाने के लिए। किसको? अंटार्कटिका को डीमिलिटराइज जोन बनाने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे आप सभी को पता होगा, मेरे ख्याल से तो पता होगा। अंटार्कटिका के हेड, अंटार्कटिका ट्रीटी के हेडक्वार्टर्स कहाँ पे? अर्जेंटीना, ब्यूनोस आयर्स अर्जेंटीना में। कहाँ पे? ब्यूनोस आयर्स अर्जेंटीना में, मेरे ख्याल से तो याद होगा आपको, ठीक है। फिर आ जाते हैं किस पे? Commission for conservation of Antarctic marine. अब हमें मैरीन लिविंग ऑर्गेनिज्म को जो प्रोटेक्ट करना था, ये वाली ट्रीटी कब साइन होती है हमारी? याद रखना ये 1983 में साइन होती है। कब होती है? 1983 में साइन होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और इंडिया इसका मेंबर कब बनता है? 1986 में इंडिया इसका मेंबर बनता है। कब बनता है? 1986 में इंडिया इसका मेंबर बनता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बोल रहे हैं ग्लोबल इन्वायरमेंट फैसिलिटी जो है उसमें प्रिंसिपल फाइनेंशियल आर्म की तरह काम करती है, बिल्कुल भी नहीं करती है, याद रखना है, बिल्कुल भी नहीं करती है। सेकंड बोले इंडिया इसका मेंबर नहीं है, अभी बताया मैंने इंडिया इसका मेंबर है, तो ये स्टेटमेंट क्या हो जाती है? रॉन्ग, नहीं इंडिया इसका मेंबर है, तो 1986 में इंडिया इसका मेंबर बना था, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, ठीक है। तो तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग, दोनों रॉन्ग है, तो हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट ना तो फर्स्ट है ना सेकंड है, तो हमारा आंसर क्या होता है डी, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए मैं इतनी चीजें बता रही हूँ, ठीक है। अब अंटार्कटिक, अब, अब, अब हम इसके एक कन्वेंशन का पार्ट है, तो क्या हम, क्या इंडिया अंटार्कटिक ट्रीटी का पार्ट होगा? बिल्कुल इंडिया अंटार्कटिक ट्रीटी का भी पार्ट है, अंटार्कटिक ट्रीटी का पार्ट है। तो क्या नाम लेते हैं, इंडिया ने कब अंटार्कटिक ट्रीटी को साइन किया? 1983 में इंडिया ने, मतलब जो ये अंटार्कटिक ट्रीटी है इसको साइन किया, ठीक है। इसके अलावा इसके जो ये जो क्या नाम लेते हैं, जो कन, ये जो मैरीन लिविंग ऑर्गेनिज्म वाला जो अंटार्कटिक ट्रीटी में जो कमीशन है, ये इसके हेडक्वार्टर्स कहाँ पे, क्या आपको पता है? याद रखना इसके ऑस्ट्रेलिया में हेडक्वार्टर है, तास्मानिया ऑस्ट्रेलिया में इसके हेडक्वार्टर है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना मैरीन लिविंग ऑर्गेनिज्म के। अंटार्कटिक ट्रीटी के अंडर ये नहीं है कि केवल यही कन्वेंशन एक और हुआ है, एक दो कन्वेंशन और भी हुए हैं, आपने पढ़े होंगे। एक तो अंटार्कटिका सील के लिए कन्वेंशन ऑन अंटार्कटिका सील बहुत इंपॉर्टेंट था, नाइनटीन सेवेंटीज या सेवेंटी वन सेवेंटी टू के आसपास हुआ था ये, ठीक है, सेवेंटीज में हुआ था ये अंटार्कटिक सील्स के लिए जो वो हुआ था। एक हुआ था अंटार्कटिक इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए, अंटार्कटिक इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कन्वेंशन हुआ था। ये कब हुआ था? नाइनटीन नाइंटीज़ में हुआ था। कब हुआ था? नाइनटीन नाइंटीज़ में हुआ था, याद रखना, ठीक है। नाइनटीन नाइंटीज़ में अंटार्कटिका के एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कन्वेंशन हुआ था। इसको मैड्रिड प्रोटोकॉल भी बोलते हैं, ठीक है, इसीलिए मैंने बताया मैड्रिड प्रोटोकॉल किसको बोला जाता है। मैड्रिड प्रोटोकॉल बोला जाता है जब अंटार्कटिका के इन्वायरमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए जो कमीशन आया था उसको मैड्रिड प्रोटोकॉल भी बोला जाता है, क्योंकि ये कहाँ पे साइन हुआ था? मैड्रिड में साइन हुआ था। बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए ये चीजें बता रही हूँ मैं, ठीक है, ध्यान रख लेना इनको, ठीक है। तो ये हमारी होगी चार ट्रीटी किसके बारे में? अंटार्कटिका के बारे में। अब क्या इंडिया कोई प्रोग्राम चल रहा है, चला रहा है इसके लिए अंटार्कटिक ट्रीटी का भी पार्ट है, हम इसका भी पार्ट है। क्या इंडिया को कोई अंटार्कटिका में प्रोग्राम चला रहा है? बिल्कुल इंडिया अंटार्कटिका में प्रोग्राम चला रहा है। कौन कौन से आपने सुना होगा? भारती, कौन सा सुना होगा? भारती प्रोग्राम इंडिया चला रहा है, ठीक है। मैत्री प्रोग्राम, ठीक है, मैत्री प्रोग्राम इंडिया चला रहा है, भारती प्रोग्राम इंडिया चला रहा है। इसके अलावा और कौन सा चला रहा है? सागर निधि के नाम से सुना होगा, सागर निधि एक वेसल है जो इसने भेजा है रिसर्च के लिए अंटार्कटिका में, ठीक है, सागर निधि। इसके अलावा दक्षिण गंगोत्री, ठीक है, ये ये वाला रिसर्च भी वहां पे चल रही है, दक्षिण गंगोत्री, ठीक है। तो ये सारे ये इंडिया के मतलब अंटार्कटिका में चल रहे हैं। अब आप मैंने एक चीज बताई कि 1986 में इंडिया ने इस कमीशन को ज्वाइन किया, तो क्या इंडिया में कोई ऐसी बॉडी भी बनाई गई है जो इसको इम्प्लीमेंट कर रही है, इस इस मतलब कन्वेंशन को इम्प्लीमेंट कर रही है? बिल्कुल, इंडिया ने ministry of earth and science के साइंस के अंडर, किसके ministry of earth and science इस कमीशन को इम्प्लीमेंट कर रही है, उसके अंडर एक बॉडी बनाई। कौन सी बॉडी बनाई? Centre for monitoring resource and ecology, centre for monitoring resource and ecology, centre for monitoring resource and ecology हमने एक बॉडी बनाई। ये कहाँ पे है? इसके हेडक्वार्टर याद रखना कोच्चि केरला में, बहुत इंपॉर्टेंट है, कोच्चि केरला में इसके हेडक्वार्टर है, जो हमने बॉडी बना रखी है जो मैरीन लिविंग ऑर्गेनिज्म को क्या कर रही है, देख रही है और इसके अंडर ये काम कर रही है, ठीक है, ध्यान रखना। बहुत सारी चीजें मैंने इसके बारे में बता दिया, मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट, क्वेश्चन नंबर 60, आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में? जूस मिशन के बारे में। जूस मिशन जल्दी बताओ भाई, जूस मिशन किसका, गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है, करंट अफेयर्स अगर पढ़ रहे हो तो।
सबसे पहले बोल रहे हैं कि ये मार्स को स्टडी करने जा रहा है। देखो जे जे मतलब जुपिटर, याद रखना किसको स्टडी करने जा रहा है, ये जुपिटर को स्टडी करने जा रहा है और उसके मून्स को स्टडी करने जा रहा है, ठीक है। तो जुपिटर को स्टडी करने जा रहा है, उसके गैनीमेडी नाम सुना होगा, गैनीमेडी, ठीक है, नाम सुना होगा एक मून का नाम, ठीक है। यूरोपा नाम सुना होगा उसके एक मून का, बहुत कैलिस्टा एक नाम सुना होगा उसके मून का, ठीक है। तो ये इसके कुछ मून है, कैलिस्टा है कि कुछ है, ठीक है, ऐसा ही नाम है, ठीक है। तो ये उसके मून है, ये उनको स्टडी करने जा रहा है ना कि इनको, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो रॉन्ग है। सेकंड बोल रहे हैं इसको नासा ने लॉन्च किया, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना। जूस मिशन को किसने लॉन्च किया है जुपिटर को स्टडी करने के लिए? यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया है। किसने? यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने लॉन्च किया, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी का पहला मिशन है जो एस्ट्रॉइड बेल्ट से बाहर जा रहा है, ठीक है। यूरोपियन स्पेस एजेंसी का पहला मिशन है जो एस्ट्रॉइड बेल्ट से बाहर जा रहा है, जो जुपिटर और जुपिटर के मून्स को स्टडी करेगा, वहाँ के मैग्नेटिक फील्ड ये वो फलाना दिखाना सबको स्टडी करेगा, ठीक है। इंपॉर्टेंट है ध्यान रखना, इसलिए मैं इसको बता रही हूँ। और ये यूरोपियन स्पेस एजेंसी का एक वो मिशन चल रहा है जिसको बोलते हैं कॉस्मिक विजन, जिसको बोलते हैं कॉस्मिक विजन चल रहा है 2015 से लेकर 25 तक का, 2015 से लेकर 25 तक का चल रहा है, उसके अंडर इसको लॉन्च किया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके अंडर इसको लॉन्च किया गया इस प्रोग्राम को, ठीक है। बहुत सारी कंट्रीज इसमें मतलब हेल्प कर रही हैं, उसकी केवल ये नहीं है कि एक ही कंट्री है, बहुत सारी 23 कंट्रीज में हेल्प कर रही है यूरोपियन स्पेस एजेंसी को, ठीक है। और ये आठ मतलब लगभग एट आठ साल के उस पर जा रहा है, two thousand twenty sorry thirty one में ये जाके पहुंचेगा, ठीक है। आठ साल का ये वॉयज है, याद रखना, आठ साल के लिए जा रहा है ये मतलब, और थर्टी वन में ये जाके वहाँ पे पहुंचेगा। और इसमें एक और चीज इंपॉर्टेंट है, इसमें है ना एक पेलोड्स के नाम बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें पेलोड्स के नाम अगर आ जाए, कभी पता चले आपको कि कभी पूछ लें क्या है इसमें पेलोड्स के नाम, आपने नाम सुना होगा गाला, ठीक है, गाला, गाला का मतलब क्या होता है, गैनीमेडी लेजर अल्टीमीटर, ठीक है, ये गा, गाला नाम है, ठीक है, गाला नाम है। माजिस है, माजिस क्या होती है, मून्स एंड जुपिटर इमेजिंग जो स्पेक्ट्रोमीटर है उसके लिए यूज होता है, ठीक है। उसके अलावा यूवीएस, ठीक है, अल्ट्रावायलेट स्पेक्ट्रोमीटर जो होता है उसके लिए यूज होता है, ठीक है। तो ये पेलोड अगर नाम आ जाए गाला, माजिस, यूवीएस क्या है, ठीक है, तो पेलोड्स हैं, ठीक है, ध्यान रखना इनके बारे में। तो ये क्या है, पेलोड्स हैं, ठीक है। यूरोपा, ये मैंने बता दिए थे ना, यूरोपा, कैलिस्टो और गैनीमेडी ये बता दिए थे, इसके सैटेलाइट है, ठीक है। तो क्वेश्चन, सॉरी मून है, सैटेलाइट बोल रही हूँ, मून है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट, करेक्ट आपको दिख रही है कोई, तो कोई भी करेक्ट नहीं है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, डी, ठीक है। मेरे ख्याल से अच्छे से समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू पे। हमें बताना है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया के बारे में। आप सभी को पता है आर्टिकल 266 के अकॉर्डिंग कहाँ पे ये आता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। बोले कि ऐसा फंड है जहाँ पे जितने भी रिसिप्ट हैं गवर्नमेंट की वो क्रेडिट होते हैं, जितने भी पेमेंट्स और डेट डेबिट होते हैं, बिल्कुल होते हैं भाई। It is at the disposal of president to meet unforeseen expenditure pending its authoritarian authorization by the parliament. क्या ही बोल रही हूँ मैं। It is at the disposal of president to meet unforeseen expenditure pending uh, its uh, Authorization by the parliament. बोले कि ये प्रेसिडेंट के ऊपर है कि अनफोर्सिन एक्सपेंडिचर के वो मीट कर सकें। देखो याद रखना अनफोर्सिन एक्सपेंडिचर के लिए अलग है, आप सभी को पता होगा कंटीजेंसी फंड ऑफ इंडिया वो अलग है, ये कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में नहीं आता है, ठीक है, याद रखना डिस्पोजल ऑफ प्रेसिडेंट पे नहीं होता ये स्टेटमेंट याद रखना, पार्लियामेंट से वो होता है इसमें, ठीक है, वो पा, पास करना पड़ता है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू हमारा हमें बताना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो सेकंड स्टेटमेंट तो रॉन्ग है, फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है ए, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया क्यों इसका आंसर ए है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू आंसर हो गया ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। मेरे ख्याल से मैंने स्क्रीन चेंज कर दी होगी इसमें, मेरे को नहीं याद भाई, ठीक है। फिर है महाजन कमीशन, ठीक है, महाजन कमीशन के बारे में बताना है, ठीक है। महाजन कमीशन किसके लिए बैठा था, बहुत इंपॉर्टेंट कमीशन है, नाइनटीन बहुत पहले बैठा था, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स के आसपास बैठा था, ठीक है। महाराष्ट्र, कर्नाटका, केरला इनके बीच में बॉर्डर डिस्प्यूट के लिए बैठा था, ठीक है। फिर इसने अपनी रिपोर्ट भी दे दी कि भाई कितने गांव इसको दे दो, इतने इसको दे दो, इसको इतने इसको दे दो, लेकिन फिर महाराष्ट्र ने इस बात को नहीं माना, वो सुप्रीम कोर्ट में इस केस को ले आए, ठीक है, तो इसलिए ये चल ही रहा है। तो महाजन कमीशन में किसके लिए बैठा था, ये बैठा था महाराष्ट्र, कर्नाटका और केरला के बॉर्डर डिस्प्यूट को सोल्व करने के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। तो क्वेश्चन नंबर 63 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 64 पे। 64 हमें बताना है कंपोजिशन ऑफ लोकसभा के बारे में, ठीक है, कंपोजिशन ऑफ लोकसभा के बारे में बताना है। सबसे पहले है each state is allocated a number of seats in a such a manner that ratio between the number and its population is the same for all state। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, हर एक स्टेट में इतने सीट्स दी जाती, ऐसे सीट्स का एलोकेशन किया जाता है कि उसके जो सीट्स हैं और पॉपुलेशन है उसका रेशियो सेम रहे। बिल्कुल हर एक स्टेट को टेरिटोरियल कंस्टिट्यूएंसी में इस तरीके से बांट दिया जाता है कि उसके पॉपुलेशन और उसके नंबर ऑफ सीट्स जो हैं वो सेम रहे थ्रू आउट द स्टेट. बिल्कुल दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही दे रखे हैं हमें इसके बारे में, लोकसभा के जो बांटी जाती है उसके बारे में, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो हमारा आंसर क्या हो गया सी, हमें बतानी थी करेक्ट स्टेटमेंट, तो आंसर हो जाएगा सी। तो आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था, आ जाते हैं नेक्स्ट पे। हमें बताना है आर्म लेंथ प्रिंसिपल के बारे में। आर्म लेंथ प्रिंसिपल क्या है, जल्दी बताओ भाई, आर्म लेंथ प्रिंसिपल क्या है। इंटरनेशनल टैक्सेशन में एक प्रिंसिपल यूज होता है arm length taxation, arm length principle क्या होता है ये, तो ये क्या होता है, इसमें ट्रांजैक्शन चाहिए होते हैं रिलेटेड पार्टीज के बीच में कि उनको इतना प्राइस दिया जाए कि जैसे कि कोई इंडिपेंडेंट या अनरिलेटेड एंटिटी वहाँ पे कंडक्ट कर रही है, यहाँ पे या वहाँ पे ट्रेड कर रही है, ठीक है, उसको बोला जाता है आर्म लेंथ प्रिंसिपल। आपको भेदभाव नहीं करना है एक दूसरे के बीच में। तो क्वेश्चन नंबर 65 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, वन सेकेंड, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, क्वेश्चन नंबर 66। बोल रहे हैं कि दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू, ठीक है। हाँ, सबसे पहले बोले with respect to Indians residing in any part of the world parliament has exclusive power to make law regarding any matter in the union list and shared right in respect of both the state list and the country list. तो याद रखना, अगर कोई भी इंडियन वर्ल्ड से बाहर रह रहा है, मतलब किसी भी बाहर के वर्ल्ड में रह रहा है कहीं पे भी, तो पार्लियामेंट के पास ही केवल एक्सक्लूसिवली राइट है यूनियन लिस्ट के अंडर, चाहे स्टेट लिस्ट में हो चाहे कंकरेंट लिस्ट में हो, केवल यूनियन के पास राइट है। वो बाहर टेरिटोरियल, मतलब टेरिटोरियल जुडिक्शन की बात चली ना, तो टेरिटोरियल जुडिक्शन या टेरिटोरियल एक्सटेंट यूनियन का सबसे ज्यादा है। अगर देश से बाहर की बात करी जाएगी तो केवल यूनियन उस पर लॉ बना सकती है, वो शेयर्ड मतलब राइट नहीं है स्टेट का, ठीक है। तो ये थर्ड ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है क्योंकि केवल और केवल ये एक्सक्लूसिव राइट है किसका, यूनियन का, ठीक है। सेकंड बोल रहे हैं कि विद रिस्पेक्ट टू कंकरेंट, और हमारी फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होती है, आपको पता है कौन सा आंसर लग जाता है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होती है हमारा एक ही आंसर लगता है डी, ठीक है। सेकंड पढ़ने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर पक्का पता होना चाहिए आपको। With respect to concurrent list, laws made earlier or later by parliament prevail over laws made by state legislature. बोल रहे हैं कि अगर कंकरेंट लिस्ट में स्टेट ने और सेंटर ने दोनों, स्टेट ने और सेंटर ने दोनों लॉ बना रखे हैं, तो किसका लॉ प्रिवेल करेगा, सेंटर का लॉ प्रिवेल करेगा, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना। ये किस आर्टिकल में बोला गया आप सभी को बताइए, 254 में बोला गया, याद रखना। ये किसमें बोला गया, 254 में, आर्टिकल 254 में बोला गया अगर कंकरेंट लिस्ट में स्टेट और सेंटर दोनों लॉ बना रहे हैं तो किसका लॉ माना जाएगा, सेंटर का लॉ प्रिवेल करेगा, ठीक है। और यही यूनिटरी पावर्स होती है ना, फेडरल और यूनिटरी, यूनिटरी फीचर है ये, ठीक है। और इसके अलावा ये किस में आता है, ये कि, कि टेरिटोरियल जुरिडिक्शन मतलब किसका कितना है, तो ये किस में आता है, 245, आर्टिकल 245 में आता है टेरिटोरियल जुरिडिक्शन कितना होता है, स्टेट लिस्ट का कितना होता है, यूनियन का कितना होता है ये, ठीक है। तो ध्यान रखना। तो ये किस किस आर्टिकल में आते हैं, तो क्वेश्चन नंबर 66 हमारा आंसर हो जाता है डी, ये सेकंड स्टेटमेंट क्योंकि करेक्ट है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है ओथ एंड अफर्मेशन के बारे में, ठीक है, पार्लियामेंट के ओथ एंड अफर्मेशन के बारे में। तो से बोले, पहले बोले third schedule of constitution contains oath of members along with president of India. तो याद रखना थर्ड शेड्यूल में ओथ होती है मेंबर्स के, ओथ एंड अफर्मेशन आते हैं, जैसे आपने पढ़ा होगा ना T E A R S, tears of old P M, ठीक है। तो ए अफर्मेशन एंड ओथ आती है बिल्कुल, लेकिन इसमें प्रेसिडेंट की नहीं आती, प्रेसिडेंट की आर्टिकल 60 के अंडर आती है, याद रखना, इसके अंडर नहीं आती, तो थर्ड शेड्यूल के अंडर नहीं आती, तो ये फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। सेकंड बोले person is liable to penalty of 500 for each day he sits और votes as a member in house before taking and subscribing to the prescribed oath और अफर्मेशन। बोल रहे हैं कि अगर कोई भी पार्लियामेंट में मेंबर जो है वो मान लो कि इलेक्ट हो गया, लेकिन फिर उसने ओथ और अफर्मेशन नहीं ली और डायरेक्ट जाके पार्लियामेंट में बैठने लग गया और वोट करने लग गया, तो उसको हर एक दिन का पाँच सौ रुपये का फाइन देना पड़ेगा अगर उसने ओथ नहीं लिया तो। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, उनको हर एक दिन पाँच सौ रुपये का फाइन देना पड़ेगा। तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो हमें बताने करेक्ट स्टेटमेंट दिख रही है आपको, करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है, केवल और केवल हमारी सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो हमारी क्या रॉन्ग है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाता है, बी। आ जाते हैं अपने किस पे, नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है, ये भी हो गया। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 68 किसके बारे में? Global green house gas monitoring infrastructure के बारे में। ये भी ग्रीन हाउस गैसेज को मॉनिटर करेगा, ग्रीन हाउस गैसेज को मॉनिटर करेगा। कौन सी ऐसी, देखो ये global green house monitoring infrastructure बहुत अच्छा है, इसमें स्पेस बेस्ड भी ऑब्जर्वेटरी की जाएगी और स्पेस सरफेस बेस्ड दोनों की रीडिंग्स को मिला के इसमें मतलब आपको कंक्लूजन दिया जाएगा। तो ये कौन कौन चला रहा है ये इनिशिएटिव, याद रखना कौन चला रहा है, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन। ये करंट अफेयर्स का बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब ठीक है, याद रखना green sorry global green house gas monitoring infrastructure किसका है, वर्ल्ड मीटियोरोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन का। क्वेश्चन नंबर 68 आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मेरे ख्याल से आपकी स्क्रीन चेंज हो गई है। हमें बताना है इंडिया के रेफरेंस में। सबसे पहले बोल रहे हैं a person must have attained the age of 25 years of age to be eligible for being member of municipality. बोल रहे हैं कि म्युनिसिपैलिटी का मेंबर बनने के लिए 25 इयर्स की एज अटेन होनी चाहिए। तो आप सभी को पता है भाई म्युनिसिपैलिटी का मेंबर होने के लिए आपको 21 ईयर्स की एज चाहिए, ना कि 25 ईयर्स की। 25 ईयर्स की तो आपको लेजिस्लेटिव असेंबली का मेंबर बनने के लिए या फिर आप बोल सकते हो लोकसभा का मेंबर बनने के लिए चाहिए, ठीक है। तो म्युनिसिपैलिटी या फिर सेवेंटी थर्ड या सेवेंटी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के एक्ट के अंदर आपको मेंबर बनने के लिए केवल कितनी चाहिए, ट्वेंटी वन ईयर्स की एज चाहिए, ना कि ट्वेंटी फाइव। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। सेकंड बोल रहे हैं स्टेट इलेक्शन कमीशन जो है उसके पास पावर होती है सुपरिटेंडेंट, डायरेक्शन और कंट्रोल की, जितने भी इलेक्शन म्युनिसिपैलिटी में होते हैं उसके बिल्कुल स्टेट इलेक्शन कमीशन के पास पावर होती है उसकी। और किसके अकॉर्डिंग जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है वो अपॉइंट होता है, आप सभी को पता है टू फोर्टी थ्री के आर्टिकल 243 के के अंडर जो स्टेट इलेक्शन कमीशन है वो अपॉइंट होता है और वो सारे इलेक्शन करवाता है। नॉर्मल इलेक्शन कमीशन जो एमपी और एमएल एम एमपीज के जो और एमएलए के जो इलेक्शन है वो कौन करवाता है, normal election commission. State election commission local bodies में इलेक्शन करवाने के लिए होता है, ठीक है। तो question number 69 first statement wrong हो जाती है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट हो जाती है। हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है, बी, ठीक है। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट हमें डिफरेंट डिपार्टमेंट दे रखे हैं और उनके फंक्शन देख रखे हैं, हमें बताने सही है कि नहीं है, करेक्टली मैच कौन से हैं। तो देखो सबसे पहले बोल रखा है इकोनॉमिक अफेयर्स वाला डिपार्टमेंट, सबसे पहले बोल रखा है इकोनॉमिक अफेयर्स वाला डिपार्टमेंट, तो आप सभी को पता है ये बजट प्रिपेयर करता है, अभी आने वाला बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। फिर है सेकंड है डिपार्टमेंट ऑफ एक्सपेंडिचर, ये क्या करता है, बिल्कुल जो भी फाइनेंस कमीशन रिकमेंडेशन देता है उसको इंप्लीमेंट करता है, बिल्कुल करता है। थर्ड बोल रहे हैं रिवेन्यू डिपार्टमेंट, जल्दी बताओ रिवेन्यू डिपार्टमेंट से लिख रखा है, ओपीएम के कंट्रोल और प्रोडक्शन करता है, बिल्कुल करता है, ये सही दे रखा है। फोर्थ बोल रहे हैं फाइनेंशियल सर्विसेज वाला डिपार्टमेंट क्या करता है, फाइनेंशियल इंक्लूजन करता है, बिल्कुल करता है, ये भी करता है, ठीक है। तो चारों ही स्टेटमेंट हमें इसके बारे में सही दे रखी है, तो हमें बतानी है करेक्टली मैच पेयर कौन सा, तो चारों ही जो है इसमें करेक्टली मैच पेयर है, तो आंसर हमारा क्या होता है, डी, ठीक है। मेरे ख्याल से ये डिपार्टमेंट देखो भाई डिपार्टमेंट है आपको पता ही होने चाहिए, ठीक है, आसान है, तो ये हो जाते हैं कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी ये हो जाता है कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, 71, the minister of state in the central government. देखो मिनिस्टर ऑफ स्टेट के बारे में पूछ रहे हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट में जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट होता है वो क्या कैबिनेट मिनिस्टर होता है? नहीं, कैबिनेट मिनिस्टर से अटैच हो सकता है, उससे इंडिपेंडेंट होता है, लेकिन कैबिनेट मिनिस्टर नहीं होता। सेकंड बोल रहे हैं सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का पार्ट होता है, बिल्कुल सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का पार्ट होता है। क्या प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट करते हैं? आप सभी को पता है प्राइम मिनिस्टर एडवाइस कर सकते हैं मिनिस्टर ऑफ स्टेट को अपॉइंट करने के लिए, लेकिन फाइनली जो मतलब अपॉइंटमेंट कौन करते हैं? प्रेसिडेंट करते हैं, आप सभी को पता है, ठीक है, प्रेसिडेंट अपॉइंटमेंट करते हैं। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई, ठीक है। तो हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट दिख रही है आपको, केवल एक स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। तो सेंट्रल काउंसिल ऑफ मिनिस्टर को हेडेड बाय पीएम कौन सेलेक्ट करेगा? प्रेसिडेंट। आर्टिकल 75 में दिया गया है, ठीक है, मेरे ख्याल से ये आपने पढ़ा भी होगा आर्टिकल 75 में, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है। तो क्वेश्चन नंबर 71 मिनिस्टर ऑफ स्टेट के बारे में बताना है, तो कौन कौन होंगे उसमें, तो ये मेरे ख्याल से हो गया आपका क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 71 हमारा आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, एनसीटी के बारे में बताना है। सबसे पहले है एनसीटी के बारे में बताना है। सबसे पहले बोल रहे हैं 239 double A conferred special status on Delhi following the recommendation of S Balakrishna committee. बिल्कुल सही स्टेटमेंट बोल रहे हैं कि आर्टिकल 239 ए ए में कुछ स्पेशल स्टेटस दिया गया दिल्ली को, किसके रिकमेंडेशन पे? एस एस बालाकृष्णा कमेटी के रिकमेंडेशन पे। और कौन सा अमेंडमेंट एक्ट था? सिक्सटी नाइन्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था। कब हुआ था? तो 1991 में, ठीक है, तब इनको स्पेशल स्टेटस दिया गया था। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड बोले हैं जो पार्लियामेंट है वो लोन नहीं बना सकती, जो भी स्टेट लिस्ट में सब्जेक्ट है एनसीटी को, उसमें क्यों नहीं बना सकती? बिल्कुल बना सकती। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल रॉन्ग दे रखी है कि ये बोले कि पार्लियामेंट लॉ नहीं बना सकती, बिल्कुल बना सकती भी पार्लियामेंट लॉ। ये सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि पार्लियामेंट लॉ बना सकती है स्टेट लिस्ट के सब्जेक्ट में दिल्ली में, ठीक है, क्योंकि वो एक टाइप की यूटी है तो वहां पे बना सकती है। तो क्वेश्चन नंबर 72 हमें बताना है करेक्ट स्टेटमेंट। तो करेक्ट आपको दिख रही है, केवल एक स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है? ए, ठीक है। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, one second guys. Next question है हमारा कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव के बारे में। जल्दी बताओ भाई, कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव बहुत इंपॉर्टेंट है, एक नेशन तो ऐसा है जिसके बारे में आजकल 24 घंटे बात चल रही है मीडिया में, वो है इसमें, ठीक है। कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव कब बनी थी? सबसे पहले तो 2011 में बनी थी, ठीक है। कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव सबसे पहले तो 2011 में बनी थी, ठीक है। किस किस कंट्री के बीच में हुई थी? याद रखना ट्राइलेटरल सिक्योरिटी कंक्लेव थी जो श्रीलंका, इंडिया और मालदीव्स के बीच में हुई थी। किसके बीच में? मालदीव्स के बीच में। ये मतलब मालदीव्स, इन तीन कंट्रीज ने मिलकर कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव बनाई थी। मेनली मतलब ये जो इंडो पैसिफिक मतलब जो इंडो इंडियन ओशन है इसका पार्ट बचाने के लिए ये वो जो भी है इसमें टेररिज्म ये वो बहुत सारे ऑब्जेक्टिव हो जाते हैं, ठीक है, जो भी कोई कंक्लेव होती है उसमें, ठीक है। तो श्रीलंका, इंडिया, मालदीव्स ये तीनों कंट्री मिलकर, बाद में इसमें मॉरिशस भी ऐड हो गया था, बाद में इसमें मॉरिशस भी ऐड हो गया था, ठीक है। तो अब चार कंट्री हैं, श्रीलंका, इंडिया, मालदीव, मॉरिशस, ये चार कंट्री मिलके कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव को चलाते हैं। 2011 में स्टार्ट हुआ था। इसमें बांग्लादेश और सेशल्स, याद रखना बांग्लादेश और सेशल्स इसके ऑब्जर्वर पार्टनर्स हैं। क्या है इसके ऑब्जर्वर पार्टनर्स है, बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना, ये इसके ये इसके ऑब्जर्वर पार्टनर्स है, बहुत इंपॉर्टेंट। 2011 में स्टार्ट हुई थी, सिक्योरिटी के लिए हुई थी ये वो, अभी रिसेंटली कुछ हुआ होगा इसका, तो इसीलिए ये न्यूज में थी, ठीक है। तो कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव, तो हमें बताने करेक्ट आंसर। करेक्ट आपको दिख रहा है, केवल फर्स्ट एंड सेकंड करेक्ट है, थर्ड स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या होता है बी, ठीक है। तो कोलंबो सिक्योरिटी कंक्लेव इंपॉर्टेंट था। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 74, किसके बारे में, एनिमी प्रॉपर्टी के बारे में। एनिमी प्रॉपर्टी सबसे पहले होती है कि एनिमी प्रॉपर्टी होती है कि भाई मान लो कि कोई भी बंदा था वो इंडिया से अपने मतलब इंडिया को छोड़ के चला गया, अब वो इंडिया का सिटीजन नहीं है, पाकिस्तान में रहने लग गया, चाइना में रहने लगा, कहीं भी रहने लग गया, और वो अब इंडिया का सिटीजन नहीं है, उसको बोलते हैं। और वो जो प्रॉपर्टी यहाँ पे छोड़ के गया तो उसको प्रॉपर्टी को क्या बोला जाता है, एनिमी प्रॉपर्टी। तो सबसे पहले बोल रहे हैं ministry of home affairs responsible है उसके ओवरऑल मैनेजमेंट और प्रिजर्वेशन के लिए, तो याद रखना नहीं, बिल्कुल भी ministry of home affairs responsible नहीं है। एक बॉडी बनाई गई है जिसका नाम है centre for enemy property of India, centre for enemy property of India, ये बॉडी है जो इसको मेनली ओवरऑल मैनेज करती है और इसकी प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करती है। और ये सेंटर नहीं है क्या, कस्टोडियन, ठीक है, सेंटर बोलती हूँ मैं, कस्टोडियन है ये, एनिमी प्रॉपर्टी की कस्टोडियन है, custodian of enemy property of India, ये बॉडी है जो मेनली ओवरऑल मैनेज करती है, इसको वो करती है। इसको क्या पावर देगी है, इसको पावर देगी कि भाई एक से लेके अगर 100 करोड़ तक की प्रॉपर्टी है, एक से लेके अगर 100 करोड़ तक की प्रॉपर्टी है तो आप मतलब ये डिसाइड करेगी कि क्या करना है उस प्रॉपर्टी के साथ। अगर 1 करोड़ से कम की प्रॉपर्टी है तो ये मतलब ये है कि भाई जो भी उस पर रह रहा है, उस एनिमी प्रॉपर्टी पे कोई तो रह रहा होगा, तो उस ऑक्यूपेंट को ही एक वो दिया जाएगा, चांस दिया जाएगा कि आप उस प्रॉपर्टी को ले लो, अदरवाइज फिर हम इसको सेल कर देंगे, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट ये है इसमें प्रोविजन, ठीक है। तो ये है हमारा, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है। सेकंड बोल रहे हैं it has been monetised by government as part of national monetisation pipeline, नहीं अभी तक कुछ भी मोनेटाइज नहीं हुआ, इसमें से एक पार्ट भी नहीं बेचा है, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमें बतानी है क्या करेक्ट स्टेटमेंट, तो करेक्ट तो कोई भी नहीं है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो गया, डी इसका, ठीक है, क्योंकि कोई भी स्टेटमेंट इसमें सही नहीं है मेरे ख्याल से तो, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोहा प्रोग्राम ऑफ एक्शन के बारे में। दोहा प्रोग्राम ऑफ एक्शन किसके लिए भाई, देखो जो जितना लिख रखा है ना उसी में से है, उसी में से छाटो जितना भी बोल रखा है मैंने, मतलब जितना भी दिखा रही हूँ आपको उसी में से इसका आंसर है। दोहा प्रोग्राम ऑफ एक्शन जल्दी बताओ। तो इसमें क्या करना है, इसमें लीस्ट डेवलप कंट्रीज की हेल्प करनी है ताकि वो अपने एसडीजीज को अचीव कर सकें। लीस्ट डेवलप कंट्रीज को अब डिसाइड कौन करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, कमेटी ऑन डेवलपमेंट है, कमेटी ऑन डेवलपमेंट है, ये डिसाइड करती है। हर 3 साल में रिव्यू किया जाता है कंट्रीज का कि कौन इसमें आएगी, ठीक है। अभी कितनी है, 46 कंट्री की हेल्प करी जा रही है दोहा प्रोग्राम के अंडर। इसमें मैक्सिमम कंट्रीज कहाँ से हैं, अफ्रीका से हैं। सेकंड नंबर पे कहाँ से हैं, एशिया से कंट्रीज हैं, ठीक है। उसके बाद टोटल कहाँ से, कैरेबियन, कैरेबियन से, ठीक है। उसके बाद पैसिफिक से, सॉरी पैसिफिक से हैं, उसके बाद 9 कंट्रीज कैरेबियन से, एक कंट्रीज से नहीं, जितने भी हैं वो कंट्री हैं, अफ्रीका से सबसे ज़्यादा कंट्री इसमें, ठीक है। तो याद रखना, तो ये है लीस्ट डेवलप कंट्रीज की हेल्प करना ताकि एसडीजी वो अचीव कर पाए, उसको बोलते हैं दोहा प्रोग्राम ऑफ एक्शन। 10 साल के लिए चलाया जा रहा है, 2022 से लेकर 31 तक का ये प्रोग्राम है, ठीक है। 10 साल के लिए प्रोग्राम चलाया जा रहा है, ठीक है, इनकी हेल्प करने के लिए। तो क्वेश्चन नंबर 75 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलते हैं, हमें बताना है फाइनेंशियल इमरजेंसी के बारे में। मेरे ख्याल से आपको पता भी होगा फाइनेंशियल इमरजेंसी आर्टिकल 360 के अकॉर्डिंग लगती है। सबसे पहले बोल रहे हैं proclamation of financial emergency must be approved by both houses of parliament within one month of its issue. याद रखना दो मंथ के अंदर आपको पास करवाना है प्रोक्लेमेशन, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई कि वन मंथ के अंदर पास करवाना है, दो मंथ के पास मंथ के अंदर पास करवाना है। और एक चीज ध्यान रखना, केवल और केवल सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना है। कैसे पास करवाना है? केवल और केवल सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना है, स्पेशल मेजोरिटी नहीं चाहिए इसमें, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना है। दूसरी चीज, financial emergency once approved by both houses of parliament continues indefinitely. ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रोविजन है कि भाई एक बार फाइनेंशियल इमरजेंसी लग गई, एक बार दोनों हाउसेज ने पास कर दिया, फिर इनडेफिनेट टाइम तक लग जाती है जब तक उसको रिवोक ना किया जाए। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, कोई प्रोविजन दिया ही नहीं गया कि इसको कैसे रिवोक किया जाए कैसे नहीं, बार बार पार्लियामेंट्री अप्रूवल नहीं चाहिए इसके कंटिन्यूएशन के लिए। थर्ड बोल रहे हैं president can issue direction for reduction of salaries and allowances of any class of person serving in connection with affairs of union except जजेस of supreme court and high court. याद रखना प्रेसिडेंट जो है किसी की भी सैलरी रिड्यूस कर सकते हैं, इवन हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट जजेस की भी कर सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट हमें रॉन्ग दे रखी है कि एक्सेप्ट बोल दिया, नहीं ये भी इंक्लूडेड है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट के जजेस भी इंक्लूडेड है। अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी लगती है तो उनको भी, उनकी भी सैलरी जो है वो रिड्यूस होगी, ठीक है। अब इनको इस फाइनेंशियल इमरजेंसी को हटाया कैसे जा सकता है? क्या किसी भी टाइम प्रेसिडेंट जो है वो हटा सकते हैं? क्या किसी पार्लियामेंट्री अप्रूवल की जरूरत है? बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, पर किसी भी पार्लियामेंट्री अप्रूवल की जरूरत नहीं है। क्या कभी आज तक फाइनेंशियल इमरजेंसी डिक्लेयर हुई है? कभी भी फाइनेंशियल इमरजेंसी आज तक डिक्लेयर नहीं हुई है। टोटल पावर इसमें किसको किसको मिल जाती है? सेंटर को मिल जाती है। कौन सी financial powers mainly, financial powers mainly किसको मिल जाती है? सेंटर्स को मिल जाती है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। तो हमें बतानी थी इसमें बताना क्या है, करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, तो इसमें तो केवल शायद एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है, तो एक स्टेटमेंट करेक्ट है, दो स्टेटमेंट रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है? एक, ठीक है, ए, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो गया? ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट है हमारा कौन से आर्टिकल के अकॉर्डिंग जो प्रेसिडेंट है वो प्राइम मिनिस्टर के एडवाइस पे मिनिस्टर्स को अपॉइंट करते हैं। आप सभी को बता भी थोड़ी देर पहले बताया था किसके अकॉर्डिंग, 75 के अकॉर्डिंग, आर्टिकल 75 में अपॉइंट करवाते हैं। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्या है हमारा, advisory council, economic advisory council to PM के बारे में बात करनी है। बोल रहे हैं इनको कैबिनेट सेक्रेटरी हेड करते हैं, बिल्कुल भी हेड नहीं करते हैं। सेकंड बोल रहे हैं ये सुओ मोटो किसी भी केस को ले सकते हैं, बिल्कुल ले सकते हैं, सुओ मोटो ले सकते हैं, प्राइम मिनिस्टर बोले तब ले सकते हैं, किसी और रीजन के कारण ले सकते हैं, किसी भी तरीके से इनको मतलब एडवाइस देनी है पीएम को इकोनॉमिक चीजों में। सेकंड बोले हैं ये पीएमओ से अटैच है, बिल्कुल भी नहीं, इंडिपेंडेंट बॉडी है, पीएमओ से ये बॉडी अटैच नहीं है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, एक चीज ध्यान रखनी है ना ये कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी है ना ये स्टैट्यूटरी बॉडी है, ये इंडिपेंडेंट बॉडी है जो अपने मतलब खुद के पीएम के अंडर काम कर रही है, लेकिन अटैच्ड ऑफिस नहीं है पीएमओ से, ये इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखनी है। इसके अलावा और क्या करनी है, इसके मतलब जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव हो गया, प्लानिंग हो गया, एडमिनिस्ट्रेटिव हो गया, प्लानिंग हो गया, या फिर बजटिंग हो गया, या फिर लॉजिस्टिक्स हो गया, इन सारे कामों के लिए इसकी नोडल एजेंसी कौन सी है, नीति आयोग, याद रखना। इसकी नोडल कौन सी एजेंसी कौन सी, नीति आयोग, किसकी, economic advisory council to PM की। ये पोस्ट सबसे पहले कब 2017 में क्रिएट की गई है, कब की गई है, 2017 में ये क्रिएट की गई है। और इस, अगर इसके बाद मैं अगर बात करूँ, ये दो रिपोर्ट्स को भी रिलीज करती है, बहुत इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स को रिलीज करती है, कौन सी रिपोर्ट्स हैं वो, दो इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं। एक तो एनुअल इकोनॉमिक आउटलुक, कौन सी? एक तो है एनुअल इकोनॉमिक आउटलुक, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है एनुअल इकोनॉमिक आउटलुक, एक रिव्यू ऑफ द इकोनॉमी, कौन सी है? एक है रिव्यू ऑफ द इकोनॉमी। ये दो आ, ये दो हमारी रिपोर्ट्स हैं जो कौन रिलीज करता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कौन रिलीज करता है, इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल जो पीएम की होती है वो, ठीक है, कब बनी थी ये वो सारी चीज़ें आपको पता चल गई, ठीक है। तो मेरे ख्याल से क्वेश्चन नंबर 78 दो स्टेटमेंट होंगे, एक स्टेटमेंट करेक्ट है, हमें बताने करेक्ट स्टेटमेंट, तो केवल एक स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर क्या हो जाता है ए, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 78 आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, क्वेश्चन नंबर हमारा है 79। क्वेश्चन नंबर 79 हमें क्या बोलता है, हमें बताना है कुछ स्टेटमेंट्स के बारे में जो ये क्या बोले, दो दो स्टेटमेंट अच्छे से पढ़ना, यूनियन को ड्यूटीज लगानी है और कलेक्ट करनी है, ठीक है, स्टेट से। सबसे पहले such duties are collected by government of India and levied in, अगर यूटी में कोई चीज मान लो कि ऊपर इन्होंने बोल दिया, ठीक है, अगर यूटी में कोई ड्यूटी लगाई तो वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ही कलेक्ट करेगी ना, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही दे रखी है। सेकंड बोल रहे हैं प्रोसीड्स फ्रॉम सच ड्यूटीज, जो इनसे प्रोसीड्स होंगे इन ड्यूटीज से वो लिवाइड विद इन एनी स्टेट, वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया का पार्ट नहीं बनेंगे, क्योंकि वो किसका पार्ट बनेंगे, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ किसी स्टेट का पार्ट बनेंगे। बिल्कुल सही स्टेटमेंट दे रखी है, ये भी सही स्टेटमेंट दे रखी है, बिल्कुल सही है, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट भी सही है, फर्स्ट स्टेटमेंट भी सही है, तो हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट, तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या हो गया, सी। मेरे ख्याल से क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर कोई यूनियन स्टेट में टैक्स लगाता है तो अगर मान लो स्टे, स्टेट का टैक्स मान लो यूटी में लगा रहा है तो उसको गवर्नमेंट ही कलेक्ट करेगी, अगर स्टेट में लगा रहा है तो स्टेट कलेक्ट कर लेंगी। तो और वो जाएगा कहाँ पे, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट में जाएगा कि सेंटर पे जाएगा, कंसोलिडेटेड फंड ऑफ स्टेट में जाएगा उस रिस्पेक्टिव स्टेट की, ठीक है, ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर 79 आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें किसके बारे में बताना है, बोल रहे हैं कि आ, किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में आर्म्ड जो रेबिलियन है उसको इंसर्ट किया था, मतलब इंटरनल डिस्टर्बेंस को हटा के आर्म्ड रेबिलियन लगा दिया। अभी मैंने बताया था ना आर्टिकल 358, 359 किसके अकॉर्डिंग, एक्सटर्नल इंटरनल इमरजेंसी के अकॉर्डिंग लग सकते हैं। तो इंटरनल जो डिस्टर्बेंस है वो किस वर्ड में हटाया, वहां पे आर्म्ड रेबिलियन किस एक्ट में डाला, जल्दी बताओ भाई। ये क्वेश्चन है ना, गलत नहीं होना चाहिए किसी का भी, मेरे ख्याल से सही कर देना, ठीक है, नहीं तो चुपचाप से ना एक काम करना, यहाँ वीडियो पॉज करना, बंद करना और अपना इमरजेंसी वाला चैप्टर अच्छे से पढ़ना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 80 हमारे आंसर कौन सा है, डी, ठीक है, आंसर कौन सा है, डी, ठीक है। फोर्टी फोर्थ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट में ये चेंज हुआ था। तो क्वेश्चन नंबर 80 आंसर हो गया डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में, सीएम के बारे में देख लेते हैं। सबसे पहले बोले the term of CM is not fixed in the constitution, बिल्कुल सही बोल रखे है, फिक्स नहीं है। सेकंड बोल रहे हैं सैलरी और अलाउंसेस जो है वो बोल रहे हैं गवर्नर डिटरमाइन करता है। आप सभी को पता है assembly, state legislative assembly determine करती है सीएम की सैलरी, ना कि गवर्नर, तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है। थर्ड बोल रहे हैं before CM enters his office तो उनको ओथ लेनी पड़ती है सोवरेनिटी और इंटीग्रिटी की, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, लेनी पड़ती है। फोर्थ बोल रहे हैं he advises the governor with respect to removal of member of state PSC. तो एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है ये ना, ये स्टेटमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों? क्योंकि आप सभी को पता है स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का रिमूवल कौन करता है, प्रेसिडेंट करते हैं। कौन करते हैं, प्रेसिडेंट करते हैं। तो गवर्नर को एडवाइस करके सीएम करेंगे भी क्या, जब वो हटा ही नहीं सकते उसको, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारी क्या होगी, रॉन्ग होगी। तो जो सीएम है वो एडवाइस करते हैं गवर्नर को उनके अपॉइंटमेंट के लिए, उनके अपॉइंटमेंट के लिए, ना कि उनके रिमूवल के लिए। बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। रिमूवल कौन करेगा? केवल और केवल प्रेसिडेंट करेंगे, ठीक है। स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन का ध्यान रखना। उनको अपॉइंट कौन करते हैं? गवर्नर, लेकिन रिमूव कौन करते हैं? प्रेसिडेंट, ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर ये स्टेटमेंट फोर रॉन्ग हो जाती है। तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट दिख रही है, दो स्टेटमेंट रॉन्ग है, दो स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारी केवल दो ही स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है, तो हमारे आंसर क्या हो गया? बी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 81 हमारा आंसर हो जाता है बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है? नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में? रिजर्वेशन के बाद देखो स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू दो चीजें दे रखी हैं। सबसे पहले है reservation of seats in panchayat for the SCs is not applicable to state of Arunachal Pradesh. Statement दे दिया हमें कि भाई जो सीट्स का रिजर्वेशन है ना एससीज के लिए वो अरुणाचल प्रदेश में अप्लाई नहीं होता। एक्सप्लेनेशन देख लो क्यों नहीं होता, क्योंकि eighty third constitutional amendment act 2000 में हुआ था, उसने 243 एम आर्टिकल को चेंज कर दिया था। वो बोला था कि आंध्र प्रदेश जो है उसमें लगभग ट्राइब्स हैं सारी, इंडिजिनस ट्राइबल पीपल है, वहाँ पे ऐसी है नहीं, तो इसलिए अप्लाई करके भी हम क्या ही करेंगे। बिल्कुल सही, देखो तो दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, दोनों ही स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि एससी का जो रिजर्वेशन है वो अरुणाचल प्रदेश में अप्लाई नहीं होता है। क्यों नहीं होता? क्योंकि भाई वहाँ पे एससी है ही नहीं उतने सारे, ठीक है, एस सीज है ही नहीं, केवल एस टीज है वहाँ पे, तो करके दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो इसका आंसर हमारा क्या हो गया? ए। दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट हैं और बी जो है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है इसका भी, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 82 आंसर ए आ जाते हैं एटी थर्ड पे। क्वेश्चन आवर के बारे में बताना है, किसके बारे में? क्वेश्चन आवर के बारे में, ठीक है। सबसे पहले है it is an Indian innovation. तो आप सभी को पता क्वेश्चन आवर तो हर जगह होता है, मतलब ऐसा थोड़ी ना केवल इंडिया में, नहीं, जीरो आवर इंडिया का इनोवेशन था, ठीक है। सबसे पहले कभी सेशन स्टार्ट होता है, सबसे पहले क्वेश्चन आवर आता है, फिर जीरो आवर आता है, फिर agenda of the house start होता है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इंडियन इनोवेशन नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। रूल्स ऑफ प्रोसीजर में भी नहीं है, ठीक है। सेकंड बोले it starts immediately after zero hour, zero hour के बाद स्टार्ट होता है, अभी बताता है जीरो आवर से पहले स्टार्ट होता है ना कि बाद में, ठीक है। सेकंड बोल रहे हैं, थर्ड बोल रहे हैं the list of starred unstarred short listed questions बोल रहे हैं ये किस लाइन लाइन में प्रिंट होते हैं, तो प्रिंटिंग बतानी। देखो स्टार्ड क्वेश्चन, अनस्टार्ड क्वेश्चन और शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन और प्राइवेट मेंबर्स वाले क्वेश्चन। देखो जो स्टार्ड क्वेश्चन होते हैं वो हमेशा वाइट, सॉरी ग्रीन, वाइट बोल रही हूँ, किसमें होते हैं? ग्रीन में होते हैं। स्टार्ड क्वेश्चन ग्रीन में होते हैं, अनस्टार्ड क्वेश्चन व्हाइट में होते हैं। अनस्टार्ड क्वेश्चन किसमें होते हैं? व्हाइट में होते हैं। स्टार्ड क्वेश्चन ग्रीन में होते हैं, ठीक है। और जो ये ये होते हैं, ये जो ये शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन होते हैं ये किसमें होते हैं? पिंक कलर में होते हैं। ये किसमें होते हैं? लाइट पिंक में होते हैं। और ये जो प्राइवेट मेंबर वाले होते हैं ये येलो कलर में होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो किस किस कलर में जो ये क्वेश्चंस होते हैं ये होते हैं, ये आपको पता चल गया, ठीक है। तो इसमें ये सीक्वेंस भी रॉन्ग दे रखी है, स्टार्ड, अनस्टार्ड, शॉर्ट नोटिस और प्राइवेट, ये बोला कि white, green, yellow and light pink respectively, नहीं ये कलर की सीक्वेंस भी गलत दे रखी है। तो हमें बतानी गलत चीज, गलत स्टेटमेंट बतानी, तो सारी गलत है, तो आंसर हमारा क्या हो गया? सी, क्योंकि सारी स्टेटमेंट इसमें क्या दे रखी है? रॉन्ग दे रखी है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा। स्टार्ट क्वेश्चन क्या होते हैं? ऐसे ऐसे क्वेश्चंस जिनका जो जो भी मिनिस्टर होगा वो ओरली मतलब ओरली आंसर देंगे और क्या नाम लेते हैं, इनके लिए सप्लीमेंट्री आप क्वेश्चन पूछ सकते हो। अनस्टार्ड क्वेश्चन जिनका रिटर्न आंसर देते हैं और सप्लीमेंट्री क्वेश्चन वहाँ पे फॉलो नहीं हो सकते। शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन जो मतलब थोड़े से शॉर्ट नोटिस पे आपको मतलब देने पड़ेंगे, आपको दस से कम दिन का आपको नोटिस देना पड़ेगा, तब ये क्वेश्चन आप उससे पूछ सकते हो, ठीक है। इनके भी आंसर्स आपको ओरली ही मिलते हैं, ठीक है। कुछ होते हैं प्राइवेट मेंबर जिनके भी आंसर आपको दिए जाते हैं। तो क्वेश्चन नंबर एटी थ्री ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। क्वेश्चन नंबर एटी थ्री आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, एटी फोर, एटी फोर हमें क्या बोलता है, पीसा एक्ट के बारे में देख लो तो भाई। सबसे पहले बोल रहे हैं पीसा एक्ट जो है नाइन्थ जो पार्ट नाइन है उसके चीजें सिक्स शेड्यूल में अप्लाई करता है, तो याद रखना नहीं, बिल्कुल भी नहीं, फिफ्थ शेड्यूल में अप्लाई करता है। पार्ट नाइन मतलब Panchayati Raj extension to schedule area, schedule areas fifth schedule areas को करता है ना कि सिक्स को, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग होगी। सेकंड बोल रहे हैं जितने भी स्टेट के लेजिस्लेशन है पंचायत पे वो कन्फर्मिटी में होनी चाहिए कस्टमरी लॉज से, सोशल रिलीजियस प्रैक्टिसेस से, ट्रेडिशनल मैनेजमेंट प्रैक्टिसेस से, कम्युनिटी प्रैक्टिसेस, बिल्कुल जितने भी स्टेट के लेजिस्लेशन है वो इनकी कन्फर्मिटी में होनी चाहिए जहाँ पे भी पीसा एक्ट लग रहा है वहाँ पे। थर्ड बोल रहे हैं it is the duty of governor of the state to safeguard and preserve the traditions and customs of people and their cultural identity. तो पता होना चाहिए, देखो ड्यूटी ऑफ ग्राम सभा, यहाँ पे ग्राम सभा बनाई जाती है और ग्राम सभा की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि वो सेफगार्ड करे, प्रिजर्व करे अपनी ट्रेडिशंस को, अपनी कस्टम्स को, जो भी लोगों के और उनकी कल्चरल आइडेंटिटी को, याद रखना। तो ग्राम सभा की ड्यूटी है ना कि गवर्नर की, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी रॉन्ग हो जाती है, तो ध्यान रखना किसके बारे में, पीसा एक्ट के बारे में। फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, हमें पता नहीं करेक्ट, केवल एक ही स्टेटमेंट करेक्ट है, वो कौन सी है, सेकंड वाली। तो आंसर हमारा क्या हो गया, बी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था इसलिए ये मतलब वो है, एक बार इसको अच्छे से पढ़ना। क्वेश्चन नंबर एटी फोर आंसर हो गया बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में, एडवोकेट जनरल के बारे में। कल अगर आपने कल वाला लेक्चर अच्छे से पढ़ा तो मैंने बताया था अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76 के अंडर, तो हमारे एडवोकेट जनरल किस आर्टिकल के अकॉर्डिंग अपॉइंट होते हैं, 165 के अंडर। सबसे पहले बोल रहे हैं the constitution does not contain the procedure and ground for removal of advocate general. बिल्कुल कॉन्स्टिट्यूशन में कोई ग्राउंड नहीं है भाई, कोई ग्राउंड नहीं है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड बोल रहे हैं Indian citizen who held judicial office for ten years is eligible for appointment of advocate general. आप सभी को पता है बिल्कुल भी मतलब अपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल होते हैं। देखो अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76 के अंडर होते हैं और अटॉर्नी जनरल कौन लग सकता है, जो सुप्रीम कोर्ट जज बनने के लायक हो। ऐसे ही एडवोकेट जनरल कौन बन सकता है, जो हाई कोर्ट जज बनने के लायक हो, मतलब वो सिटीजन ऑफ इंडिया होने चाहिए दस साल के लिए, या तो वो जुडिशियल ऑफिस होल्ड करें या फिर दस साल की एडवोकेसी होनी चाहिए उनकी, तो वो हाई कोर्ट जज बन सकता है, ठीक है। एमिनेंट जूरिस्ट जो है कभी भी हाई कोर्ट का जज नहीं बन सकता, इसका मतलब एमिनेंट जूरिस्ट कभी भी जो है वो एडवोकेट जनरल भी नहीं बन सकता है। ऐसे ही एमिनेंट जूरिस्ट क्या अटॉर्नी जनरल बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, क्योंकि वो सुप्रीम कोर्ट जज भी बन सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है। थर्ड है remuneration of advocate general governor determine करते हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, इनका रिम्यूनरेशन गवर्नर डिटरमाइन करते हैं। तो तीनों स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है इसके बारे में, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो तीनों स्टेटमेंट हमारी एडवोकेट जनरल के बारे में क्या है, बिल्कुल सही है। तो ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट, किस आर्टिकल के अंडर आता है वो मैंने बता दिया। तो क्वेश्चन नंबर एटी फाइव हमारा आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन हमें किसके बारे में बताना है, सीएम के बारे में, डिप्टी सीएम के बारे में देख लेते हैं भाई। सबसे पहले बोले कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है, बिल्कुल होता तो आप पढ़ते हैं। सेकंड बोल रहे हैं इनकी रैंक कैबिनेट मिनिस्टर के इक्वल होते हैं, बिल्कुल इनकी कैबिनेट मिनिस्टर के इक्वल इनकी रैंक होती है। फिर बोल रहे हैं अगर डिप्टी सीएम को अप्रूवल लेना पड़ेगा सीएम से, अगर एलोकेटेड बजट से ज्यादा उनको एक्सपेंडिचर करना है, ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है, उनको उनसे अप्रूवल लेना पड़ेगा। तो तीनों ही स्टेटमेंट हमारी इनके बारे में बिल्कुल सही है, तो हमें बताना है करेक्ट स्टेटमेंट, तो तीनों ही स्टेटमेंट हमारी डिप्टी सीएम के बारे में बिल्कुल सही है, ठीक है, ध्यान रखना। तो क्वेश्चन नंबर 86 आंसर हो गया सी। बहुत सारी स्टेट्स में डिप्टी सीएम लगाए जा रहे हैं, इसीलिए ये क्वेश्चन जो है वो न्यूज में है। एक बार आप डिप्टी सीएम को सर्च करना, उसके बारे में देखना कहाँ कहाँ पे डिप्टी सीएम है और उनकी क्या क्या प्रोविजन है, ठीक है। तो ये वाला क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा मनी बिल के बारे में, भाई बहुत इंपॉर्टेंट बिल है। सबसे पहले बोले it contains provisions only dealing with declaration of any expenditure charged on consolidated fund of India और increasing the amount of any such expenditure, बिल्कुल वही इंक्लूड होता है। सेकंड बोल रहे हैं this is not deemed to be a money bill by reason only that, बिल्कुल ये भी सही स्टेटमेंट है, केवल आप फाइन लगा रहे हो या फिर पेनल्टी लगा रहे हो तो आप उसको मनी बिल नहीं बोल सकते, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। थर्ड बोले हैं प्रेसिडेंट जो है रिटर्न नहीं कर सकते, बिल्कुल बिल्कुल ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तीनों ही स्टेटमेंट हमारी मनी बिल के बारे में सही दी गई है, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो तीनों ही स्टेटमेंट हमारी सही है। मनी बिल बहुत इंपॉर्टेंट बिल है भाई, आर्टिकल 110 के अकॉर्डिंग सबसे पहले मनी बिल का आर्टिकल कौन सा है, आर्टिकल 110 सबसे पहले केवल और केवल लोकसभा में लाया जा सकता है। और लोकसभा में कौन डिक्लेयर करता है, स्पीकर ही डिक्लेयर करते हैं कि भाई वो मनी बिल है कि नहीं है, तो फाइनल डिसीजन स्पीकर का होता है कि वो मनी बिल है कि नहीं है, ठीक है। तो यही है, तो लोकसभा से पास होता है, लोकसभा में लाया जाता है, स्पीकर डिसाइड होते हैं फाइनल, मतलब मेनली लोकसभा की ही वो मानी जाती है। जो राज्यसभा केवल 14 डे उसको क्या कर सकती है, वो कर सकती है, रोक सकती है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकती। जो राज्यसभा होती है लोकसभा का ही फाइनल अप्रूवल इसमें होता है। राज्यसभा मेनली क्या कर सकती है, न, कुछ नहीं कर सकती, राज्यसभा ना अमेंड कर सकती है ना रिजेक्ट कर सकती है, वो केवल और केवल क्या कर सकती है, वो कर सकती है, भेज सकती है उसको, ठीक है, ध्यान रखना। तो 14 डे तक डिले कर सकती है, और डिले कर दो भाई तो कुछ नहीं होगा, तो फिर फाइनल उसमें आ जाएगा, तो वो लोकसभा को ही पास करना है, ठीक है। इसके अलावा अगर बात करें मनी बिल अगर हार गया, मतलब मान लो मनी बिल पास नहीं हुआ, तो गवर्नमेंट को क्या करना पड़ सकता है, रिजाइन करना पड़ सकता है, ठीक है, गवर्नमेंट को रिजाइन करना पड़ जाएगा अगर मनी बिल पास नहीं हुआ, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। प्रेसिडेंट रिटर्न नहीं कर सकते भाई। ज्वाइंट सिटिंग के इसके बारे में हो सकती है, ज्वाइंट सिटिंग भी इसमें नहीं हो सकती, ध्यान रखना। तो ये कुछ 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 चीजें, तो क्वेश्चन नंबर 87 हमारा आंसर है मनी बिल के बारे में, तो आंसर हो गया सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, 88 88 कंडक्ट ऑफ बिजनेस के बारे में बताना है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। देख लेते हैं, जितने बोल रहे हैं जितने भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर्स हैं यूनियन के वो प्रेसिडेंट के नाम से होते हैं, आप सभी को पता है, बिल्कुल भी प्रेसिडेंट के नाम से होते हैं। सेकंड बोल रहे हैं बिजनेस जो होते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, जो कैबिनेट सेक्रेटरीट को दिया जाता है, वो ऐसा माना जाता है कि प्राइम मिनिस्टर को दिया जा रहा है, बिल्कुल दोनों ही स्टेटमेंट हमारे सही हैं, बिल्कुल जितने भी एग्जीक्यूटिव फंक्शंस होते हैं वो प्रेसिडेंट के नाम से होते हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। और जितने भी एग्जीक्यूटिव फंक्शन होते हैं किस अकॉर्डिंग आर्टिकल 77 में ये दिया गया कि जितने भी एग्जीक्यूटिव फंक्शन होंगे यूनियन के वो कौन किसके नाम से होंगे, प्रेसिडेंट के नाम से होंगे, ठीक है। कैबिनेट सेक्रेटरीट, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि एडमिनिस्ट्रेटिव हेड होता है कैबिनेट सेक्रेटरीट का और प्राइम मिनिस्टर के डायरेक्ट अंडर माना जाता है। तो question number first sorry statement one और टू दोनों ही करेक्ट है, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो दोनों स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर क्या हो गया सी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 88 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 89 पे। कैंडिडा ओरिस क्या है, तो आप सभी को बताना चाहिए कैंडिडा ओरिस क्या है। कैंडिडा ओरिस क्या है, एक फंगस है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। कैंडिडा ओरिस क्या है, एक फंगस है जो बीमारी कोज करती है, बहुत ज्यादा तेज बुखार हो जाएगा आपको, ठीक है। ये ड्रग रेजिस्टेंट है, याद रखना ड्रग रेजिस्टेंट है, इसके इस पे एंटीबॉडीज का कोई फर्क नहीं पड़ रहा, एंटीबायोटिक्स का कोई फर्क नहीं पड़ता, ड्रग रेजिस्टेंट है, इसीलिए ये बहुत ज्यादा बीमारी कोज कर रही है क्योंकि इसकी दवाई नहीं है, ड्रग रेजिस्टेंट है, ठीक है। तो और थर्टी टू सिक्सटी परसेंट इसमें मोर्टेलिटी रेट है, याद रखना इस बीमारी में, ठीक है। ये जो बीमारी कोज कर रही है तो ये एक टाइप की फंगस है, कैंडिडा ओरिस एक फंगस है जो बीमारी कोज कर रही है, बुखार चढ़ा रही है, ठीक है, चिल वाला बुखार। तो क्वेश्चन नंबर 89 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में है, नाइन्टी। सबसे पहले बोले a municipality reconstituted after premature dissolution, municipality सबसे पहले किसके अकॉर्डिंग आई थी, seventy fourth constitutional amendment act के अंडर आई थी। बोल रहे हैं कि अगर कोई म्युनिसिपैलिटी प्रीमेच्योर डिसॉल्व हो जाती है और फिर कोई दोबारा बनती है तो वो फुल पीरियड के लिए नहीं रहती, वो रिमेनिंग पीरियड के लिए रहती है। आप सभी को पता बिल्कुल ऐसा ही सेम पंचायत में भी होता है, वो रिमेनिंग पीरियड के लिए रहते हैं ना कि फुल पीरियड के लिए, बिल्कुल सही है। सेकंड बोल रहे हैं म्युनिसिपैलिटी को एक रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दी जानी चाहिए सुनने की बिफोर इट्स डिसोल्यूशन, बिल्कुल ये भी स्टेटमेंट सही है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है। तो हमारा आंसर क्या हो गया सी। किसके बारे में, म्युनिसिपैलिटी के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर 90 हमारा आंसर हो जाता है सी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा डिफेक्शन के बारे में। आप सभी को पता है डिफेक्शन किसमें दिया गया, एंटी डिफेक्शन लॉ टेंथ शेड्यूल में दिया गया। कब ऐड हुआ था, नाइनटीन सॉरी हाँ 1985 में ऐड हुआ था। कौन से अमेंडमेंट एक्ट में, फिफ्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट में। बहुत सारे प्रोविजन दिए गए थे भाई, आप अगर वो अगर आप किसी मेंबरशिप को वॉलेंटरली हाउस को एग्जिट कर देते हो, मेंबरशिप छोड़ देते हो, या फिर आप विप के अकॉर्डिंग काम नहीं करते हो, या फिर नॉमिनेटेड मेंबर जो है वो जो नो छः महीने के बाद किसी पार्टी को ज्वाइन करता है, या इंडिपेंडेंट मेंबर किसी पार्टी को ज्वाइन कर लेता है छः महीने के अंदर, तो ये सारे डिफेक्शन के अंडर आते हैं, ठीक है। ये सारे प्रोविजन डिफेक्शन के अंडर आते हैं, तो जो मेंबर है वो हाउस से डिफेक्ट हो जाएगा। कुछ चीज़ों में आ, मतलब हाउस के डिफेक्शन से क्या दिया जाएगा, कुछ प्रोटेक्शन दी गई है, मतलब कुछ में मतलब छूट दी गई है कि भाई यहाँ पे डिफेक्शन नहीं होगा। मान लो कि मर्जर हो रहा है, टू थर्ड मेंबर्स का मर्जर हो रहा है किसी पार्टी में, तो तो भी क्या होगा, वो वो एंटी डिफेक्शन के अंडर नहीं आएगा। या फिर कोई भी प्रेसिडिंग मेंबर मतलब हाउस को छोड़ रहा है, मतलब पार्टी को छोड़ रहा है, तो वो भी तभी भी मतलब क्या नाम लेते हैं, वो भी नहीं होगा। प्रेसिडिंग ऑफिसर कोई बन जाता तो भी मतलब उस पर एंटी डिफेक्शन नहीं लगता। अदरवाइज पहले स्प्लिट के केसेस में भी था जो कि आपको छूट दी गई थी, स्प्लिट अगर कोई स्प्लिट होता है वन थर्ड मेंबर्स का तो भी आपको छूट दी गई थी, लेकिन ये हटा दिया गया। Ninety first constitutional amendment act में इसको हटा दिया गया कि भाई स्प्लिट के केस में अब प्रोटेक्शन नहीं है। 2003 में ninety first constitutional amendment act आया जिसमें स्प्लिट के केस में जो प्रोटेक्शन है उसको हटा दी गई।
तब बोल रहे हैं अब, अब हमसे देखो मैंने मोटी मोटी चीज बता दी। और फाइनल डिसीजन कौन लेता है एंटी डिफेक्शन का? स्पीकर लेते हैं। क्या उन पर डिसाइड, मतलब स्पीकर इन द सेंस जो भी हाउस के वो होते हैं, हेड होते हैं, ठीक है, हाउस के मतलब जो चेयरपर्सन होते हैं वो लेते हैं, तो स्पीकर लेते हैं, ठीक है। फाइनल डिसीजन स्पीकर का होता है कि डिफेक्ट करना है कि नहीं करना है, ठीक है। फिर क्या उसका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है? जुडिशियल रिव्यू बिल्कुल हो सकता है, उनका ध्यान रखना। ये किसमें आया था कि उनका जुडिशियल रिव्यू हो सकता है? कि हो तो होलोहन, होलोहन केस में। किसमें आया था? कि हो तो होलोहन केस में, होलोहन केस में, ठीक है, ध्यान रखना। अब फर्स्ट स्टेटमेंट देखो, a nominated member of a house become disqualified for being a member of house if he joins any political party after expiry, after expiry of six month. बिल्कुल छह महीने से पहले उसको ज्वाइन करना है, अगर बाद में करेगा तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड बोल रहे हैं Supreme Court in the I R Coelho case declare that the decision of presiding officer concerning the defection is subject to judicial review. बोल रहे हैं कि आई आर कोहिलो केस में सुप्रीम कोर्ट ने डिक्लेयर किया कि जो डिसीजन है प्रेसिडिंग ऑफिसर के जो भी डिफेक्शन थे वो सब्जेक्ट जुडिशियल रिव्यू उनमें होगा। देखो मैंने अभी बताया जुडिशियल रिव्यू होगा, वो किस केस में बोला गया था कि हो तो होलोहन, होलोहन जो केस हुआ था उसमें बोला गया था, ना कि इसमें बोला गया था। कि हो तो होलोहन केस कब हुआ था? 1993 में हुआ था, ना कि तब हुआ था, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग हो जाती है, तो सेकंड स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाती है, फर्स्ट स्टेटमेंट हमारी करेक्ट है। तो एंटी डिफेक्शन के बारे में तो ये क्वेश्चन हो गया हमारा कंप्लीट, ठीक है, क्योंकि करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है, करेक्ट हमने बता दी, तो आंसर हमारा क्या हो जाता है? ए, ठीक है। मेरे ख्याल से आपको ये क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन हो जाता है हमारा कंप्लीट। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, और शायद मैंने स्क्रीन चेंज करी हुई है, ठीक है। सेवन शेड्यूल के बारे में बताना है, सेवन शेड्यूल के बारे में आप सभी को पता है। सेवन शेड्यूल में union list, state list, concurrent list, तीन में सब्जेक्ट्स को बांटा गया था। यूनियन लिस्ट जिसमें केवल यूनियन लॉ बना सकते हैं, इसमें स्टेट बना सकते हैं, इसमें दोनों बना सकते हैं। लेकिन अगर दोनों ही बनाएंगे तो यूनियन अगर दोनों ने एक ही पर बना दिया तो यूनियन की ज़्यादा पावर होगी एज कंपेयर टू स्टेट, मतलब यूनियन के लॉ को माना जाएगा एज कंपेयर टू स्टेट के लॉ को। इसमें लगभग हंड्रेड सब्जेक्ट्स हैं, इसमें लगभग सिक्सटी के आसपास सब्जेक्ट्स हैं, इसमें फिफ्टी टू सब्जेक्ट्स हैं, ठीक है। तो हमें बताना है सेवन शेड्यूल में कौन कौन से आ, मतलब सब्जेक्ट्स हैं, तो याद रखना सेवन शेड्यूल में कंकरेंट लिस्ट में कौन कौन से, सॉरी कंकरेंट लिस्ट में कौन कौन से हैं, तो हमें बताना। देखो education, weights and measures, forest rights, marriage, succession, divorce, family planning, population policy, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है सक्सेशन, ये सारे किससे रिलेटेड है, याद रखना ये सारी चीज़ें हमारी कंकरेंट लिस्ट में आती हैं, ठीक है, ध्यान रखना। Books, printing press, books, printing press और क्या क्या सारी चीज़ें इसमें आती हैं, ठीक है, तो कंकरेंट लिस्ट में आती है। तो क्वेश्चन नंबर 92 हमें बताना है कंकरेंट लिस्ट में कौन सा आता है, सारे ही आते हैं। एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट में पांच चीज़ें ऐसी थी जो स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट में डाली गई थी, स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट में डाली गई डाली गई थी ताकि यूनियन भी इसमें लॉ बना सके। कौन कौन सी वो पांच चीज़ें थी, ऐसे उसको वीप से याद रख सकते हो, वीप मतलब रो, ऐसे याद रख सकते हो, स्टेट रोने लगी जब कंकरेंट लिस्ट में डाला, क्योंकि उनसे छीनी जा रही है ना कोई पावर, तो वीप, वीप होता है रोना, ठीक है, तो बस ये याद करने के लिए, कोई ऐसे मत सोचना, ठीक है। वीफ हमें एफ करना है यहाँ के, ठीक है, वीप मतलब एक तो है डब्ल्यू वेट्स एंड मेजर्स डाले गए थे, ठीक है, फिर वाइल्ड लाइफ से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो इसमें डाली गई थी। फिर हमारी आ, क्या नाम लेते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस इसमें डाला गया था, एजुकेशन इसमें डाला गया था, फॉरेस्ट इसमें डाले गए थे, ठीक है। तो ध्यान रखना ये पांच चीजें जो थी ये फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट में स्टेट लिस्ट से कंकरेंट लिस्ट में डाली गई थी, ठीक है। तो ध्यान रखना इसको, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने बताया, याद करने का तरीका याद कर लेना। कौन कहीं समटाइम्स ये क्वेश्चन भी पूछते हैं कि भाई फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट में कौन कौन से सब्जेक्ट जो है वो उसमें ट्रांसफर हुए, तो वो बताओ, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्टी टू हमारा आंसर हो जाता है डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा किसके बारे में, हमारा है आर्टिकल 356 के बारे में, ठीक है। आर्टिकल 356 किसके लिए है भाई, प्रेसिडेंट रूल लगेगा यहाँ पे, ठीक है। सबसे पहले यदि presidential proclamation imposing president rule is subject to judicial review, देखो बोले कि प्रेसिडेंट का प्रोक्लेमेशन जिसमें प्रेसिडेंट रूल लगेगा उसमें जुडिशियल रिव्यू हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है भाई, बिल्कुल हो सकता है। सेकंड बोले president proclamation to revoke president rule does not require, बिल्कुल अगर प्रेसिडेंट को अगर आ, क्या बोलते हैं प्रेसिडेंट रूल हटाना है तो आपको कोई पार्लियामेंट्री अप्रूवल की जरूरत नहीं है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। थर्ड बोले प्रेसिडेंट रूल जो है सबसे पहले 1959 में केरला में लगा था, बिल्कुल भी नहीं, 1954 में सबसे पहले लगा था, याद रखना। तो ये स्टेटमेंट रॉन्ग है। तो थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, first and second statement correct है, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो दो स्टेटमेंट करेक्ट है, एक स्टेटमेंट हमारी रॉन्ग है, तो हमारा आंसर क्या हो जाता है बी, ठीक है। ये हमारे किसके बारे में, प्रेसिडेंट रूल के बारे में। आर्टिकल 356 के अकॉर्डिंग हमारा प्रेसिडेंट रूल लगता है, और प्रेसिडेंट रूल जब लगता है तो याद रखना मेनली क्यों लगता है, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी वहाँ पे क्या हो जाती है, मतलब अगर स्टेट कॉन्स्टिट्यूशनल मशीनरी के अनुसार नहीं चल रही है, कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग नहीं चल रही है, तो स्टेट मतलब तो वहाँ पे प्रेसिडेंट रूल लग सकता है, ठीक है। प्रेसिडेंट रूल लगने के लिए मेनली हाउस को कैसे पास करना होगा, सिंपल मेजोरिटी से पास करना होगा, ठीक है। कैसे मतलब बिल को कैसे पास करना होगा, सिंपल मेजोरिटी से पास करना होगा, दो महीने के अंदर पास करना होगा, ठीक है। ठीक है, तो मैंने बता दिया ना कि सिंपल मेजोरिटी से पास करना होगा, दो महीने के अंदर पास करना होगा, ठीक है। दो महीने के अंदर पास करना, एक बार पास कर दोगे तो कितने महीने तक चलेगा, छह महीने तक, छह महीने तक चलेगा, पहले ये था। फिर फोर्टी सेकंड अमेंडमेंट एक्ट में बोला कि एक साल तक चल सकता है, एक बार आप अप्रूव कर देगी पार्लियामेंट तो एक महीने एक साल तक चलेगा। फिर दोबारा फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट में चेंज कर दिया कि छह महीने तक ही चलेगा। तो अब जब मान लो कि प्रेसिडेंट रूल लगा हुआ है वहाँ पे छह महीने के लिए ही एक्सटेंड हो सकता है, ठीक है, ध्यान रखना। और मैक्सिमम कितने साल तक प्रेसिडेंट रूल लग सकता है, तीन साल तक, बहुत इंपॉर्टेंट है, तीन साल तक। देखो फाइनेंशियल इमरजेंसी की कोई लिमिट नहीं थी, ठीक है, ऐसे ही नेशनल इमरजेंसी की नहीं थी, तो ये याद रखना इसकी लिमिट है, तीन साल इसकी लिमिट है, ठीक है, ठीक है, ध्यान रखना इसकी प्रेसिडेंट रूल की लिमिट है, ठीक है। फाइनेंशियल इमरजेंसी में फंडामेंटल राइट्स वोलेट नहीं होते थे, इसमें भी फंडामेंटल राइट्स पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, केवल नेशनल इमरजेंसी में पड़ता है, वो मैंने आपको बता दिया था, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट्स पे भी यहाँ पे इफेक्ट नहीं पड़ता है, मैक्सिमम इसके तीन साल है। और यहाँ पे होता इसको रिवोक किसी भी टाइम प्रेसिडेंट कर सकते हैं, ठीक है। इसमें पार्लियामेंट्री के बार बार वो करने की जरूरत भी नहीं है, जैसे नेशनल इमरजेंसी में रिक्वायर्ड होती है ना, इसमें बार बार अप्रूव करने की भी जरूरत नहीं है, सीधे प्रेसिडेंट एक बार हटा देंगे तो हटा देंगे, ठीक है। इसके अलावा इसमें होता क्या, मान लो कि प्रेसिडेंट रूल लगे, इसमें क्या होता है, जो स्टेट एग्जीक्यूटिव होती है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, यहाँ पे वर्ड्स के साथ खेला जाता है। स्टेट एग्जीक्यूटिव में क्या होता है, स्टेट एग्जीक्यूटिव क्या हो जाते हैं, डिसमिस हो जाते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे क्या हो जाते हैं, स्टेट एग्जीक्यूटिव क्या हो जाते हैं, डिसमिस हो जाते हैं, ठीक है। और स्टेट लेजिस्लेचर का क्या होता है, स्टेट लेजिस्लेचर, स्टेट लेजिस्लेचर का क्या होता है, स्टेट लेजिस्लेचर सस्पेंड भी हो सकता है और डिसॉल्व भी हो सकता है, ठीक है। जो स्टेट लेजिस्लेचर वो सस्पेंड भी हो सकता है, डिसॉल्व भी हो सकता है, ठीक है। तो फाइनल पावर किसको मिल जाती है, लॉ बनाने की पार्लियामेंट को पावर बन जाती मिल जाती है, ठीक है। और जो प्रेसिडेंट है वो किसके थ्रू रूल करते हैं, गवर्नर के थ्रू रूल करते हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारी चीजें हैं, बस इसके बारे में मैक्सिमम तीन साल के लगा सकता है, ये वो हटाओगे कैसे, तो ये हो गया। क्वेश्चन नंबर बहुत बार प्रेसिडेंट रूल लग चुका है, ठीक है। सबसे पहले नाइनटीन फिफ्टी फोर में लगा था और बहुत बार लगा है। नेशनल इमरजेंसी मैंने बताया तीन बार लगी और फाइनेंशियल इमरजेंसी आज तक एक बार भी नहीं लगी है। तो क्वेश्चन नंबर नाइनटी थ्री आंसर हो गया बी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटी फोर पे। District planning committee seventy fourth constitutional amendment act में एक ये कंडीशन भी है कि आपको डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी की फॉर्मेशन करनी है। सबसे पहले बोले जितने भी मेंबर्स हैं उसमें वो इलेक्टेड मेंबर्स होंगे डिस्ट्रिक्ट लेवल पंचायत से और म्यूनसिपैलिटीज, तो याद रखना सारे इलेक्टेड मेंबर नहीं होंगे, फोर्थ फिफ्थ इलेक्टेड मेंबर होंगे, वन फिफ्थ जो है नॉन इलेक्टेड मेंबर भी होंगे, ठीक है, ध्यान रखना, तो सारे नहीं होंगे। तो फर्स्ट स्टेटमेंट होंगे। सेकंड बोले रूरल अर्बन पॉपुलेशन का इक्वल रिप्रेजेंटेशन होगा, तो याद रखना डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी में रूरल और अर्बन पॉपुलेशन का उतना ही रिप्रेजेंटेशन होगा जितने उनकी पॉपुलेशन होगी, उनके पॉपुलेशन के हिसाब से उनका रिप्रेजेंटेशन होगा, ना कि इक्वल प्रोपोर्शन से होगा। तो ये स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, ठीक है। तो हमें बतानी है करेक्ट स्टेटमेंट, तो ना फर्स्ट स्टेटमेंट करेक्ट है ना सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या होता है डी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी में क्या क्या होता है ये स्टेटमेंट ध्यान रखना कि कोई भी फर्स्ट स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट भी रॉन्ग है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी के बारे में। तो क्वेश्चन नंबर 94 आंसर हो जाता है डी। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 95 पे। क्वेश्चन नंबर 95 हमें बताना प्राइम मिनिस्टर किस किस बॉडी के चेयरमैन है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दी बताओ भाई प्राइम मिनिस्टर किस किस बॉडी के चेयरमैन है, ठीक है। NITI Aayog, national development council, national integration council, inter state council, national water resource council, सारों के ही मेंबर है, सारों के ही हेड है, ठीक है, हेड इसको चेयर करते हैं। और भी बहुत सारी बॉडी हैं जिनको जो मतलब हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो चेयर करते हैं, जैसे कि अपॉइंटमेंट कमेटी ऑफ कैबिनेट होगी, सी एस I R होगी, एन डी एम ए होगी, नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी का अथॉरिटी का नाम सुना होगा, Indian board for wild life का नाम सुना होगा, वो भी हो गई, ठीक है, नेशनल कमांड अथॉरिटी हो गई, ठीक है, national commission for population control हो गई, ठीक है, उसके अलावा national river Ganga basin authority थी ना, वो भी हो गई, ठीक है। तो ये इन सारी बॉडीज के हेड भी हैं। और cabinet committee on economic affairs अभी थोड़ी देर पहले मैंने पढ़ी थी, वो उसके भी हेड पीएम होते हैं। तो इन सारी बॉडीज के हेड कौन होते हैं, पीएम होते हैं, ध्यान रखना, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 95 आंसर हो जाता है डी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या बोलता है, हमें बताना है स्टेट और वो आर्टिकल किससे रिलेटेड है। देखो भाई इस इन स्टेट्स को याद करने के लिए मैं आज आपको एक ट्रिक बता रही हूँ। देखो 371 ए से लेके मतलब हमें याद करने हैं जे तक है ये, ठीक है। तो हमें आर्टिकल ये, ये पता होना चाहिए कि किससे रिलेटेड स्टेट्स हैं। देखो सबसे पहले आपको नाम याद रखने हैं, एन ए एम, ठीक है, क्या याद रखना है, नाम याद रखना है, A S M, A G M और के, ठीक है, नाम A S M, A G M, K, ठीक है, याद रखना है ऐसे। आपको 371 में जो स्टेट्स हैं उनके नाम याद रखने हैं, तो नाम से याद रखो, नाम दो याद रखने, एक ए एस एम और एक ए जी एम और फिर एक के, बस, ठीक है। तो एन से क्या है, एन से, और ये इसमें सीक्वेंस कैसे चलेगी, ये है ए, ये है बी, ये है सी, फिर T D E F G H I J, ठीक है, ऐसे कर चलेंगी। तो एन से क्या है नागालैंड, ए से क्या है असम, एम से क्या है मणिपुर, ये जो जो तीन बार दे रखे हैं उनके नाम लिख लो, मणिपुर, ये कौन सा है मिजोरम, ये कौन सा है? महाराष्ट्र। के से क्या होगा? कर्नाटका। के से क्या है? कर्नाटका। जी से क्या है? गोवा। एस से क्या है? सिक्किम। ए से क्या है? ऊपर ए से असम था, नीचे ए से क्या है? आंध्रा। और ये क्या है? अरुणाचल। ठीक है, तो ये सारी स्टेट्स हैं, तो याद रखना एक बार ये ट्रिक याद कर लेना, नाम असम मतलब नाम याद करना A S M A G M K, ठीक है। तो ये इससे आपकी क्या याद हो जाएंगे, ये जितना भी इनका स्पेशल स्टेटस है वो याद हो जाएगा। और आर्टिकल 371 किसके लिए? ये तो 371 ए बी सी हो गए, ए 371 ओनली किसके लिए? गुजरात एंड महाराष्ट्र के लिए, ठीक है। इसके लिए गुजरात एंड महाराष्ट्र में मतलब कुछ वो करने हैं। तो क्वेश्चन नंबर 371 गुजरात और महाराष्ट्र के लिए, कौन सी स्टेट्स के लिए ये मैंने बता दिया। अभी देखो, अभी ए बी सी पूछा ना हमसे, ए बी सी पूछा है, ए बी सी तो हमने याद कर लिया ना, N A M, N A M, ये है ए, ये है बी, ये है सी। एन ए मतलब ए किसमें है? नागालैंड। ए के लिए क्या है? नागालैंड। नहीं दे रखा तो गलत दे रखा है इसका मतलब। बी क्या है? असम। बी असम दे रखा है, बिल्कुल सही दे रखा है, तो इसका मतलब सही दे रखा है। सी क्या दे रखा है? मणिपुर दे रखा है, मणिपुर सी नहीं दे रखा, तो इसका मतलब ये भी गलत है। तो केवल और केवल इसमें सेकंड स्टेटमेंट सही दे रखे है, first and third statement wrong दे रखे है, तो हमें बतानी है करेक्टली मैच पेयर। तो आपको दिख रहा होगा केवल और केवल एक करेक्टली मैच पेयर है, वो है ए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन नंबर 96, एक बार ये ट्रिक याद कर लेना। ट्रिक क्या है? N A M A S M A G M और के, ठीक है। बस ये ऐसे याद रखनी है तो आपको ये याद हो जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 96 हमारा आंसर हो गया ए। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 97 पे। 97 हमारा क्या है? स्टैंड अप इंडिया स्कीम के बारे में बताना है। देखो स्टैंड अप इंडिया स्कीम के बारे में बताऊं ना, सबसे पहले ये कब स्कीम आई थी? 2016 में आई थी। अब इसके 7 साल कंप्लीट हो गए और इसको एक्सटेंड कर दिया गया कब तक? 2025 तक, ठीक है। इसलिए ये न्यूज में है सबसे पहले। तो ये किसके लिए आई थी? एस सी, एस टी और women, S C S T O B C नहीं, एस टी एस टी और विमेन के आ, को में इंटरप्रेन्योरशिप को प्रमोट करने के लिए आई थी। तो पहले स्टेटमेंट रॉन्ग होगी कि S C S T OBC के लिए आई थी, ओबीसी के लिए नहीं आई थी, वुमेन के लिए आई थी, ठीक है। एस सी एस टी और वुमेन के लिए आई थी। सेकंड बोल रहे हैं loan under this scheme are available for only green field product. ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है कि इसमें जो लोन्स है वो केवल और केवल ग्रीन फील्ड जो प्रोजेक्ट्स हैं उन्हीं के लिए अवेलेबल है। थर्ड बोले हैं it has an overdraft facility for working capital up to 1 lakh. देखो इसमें overdraft facility up to 10 lakh है, देखा 10 लाख तक आप निकाल सकते हो, ऐसा नहीं है 1 लाख तक है। तो ये स्टेटमेंट भी हमारी क्या हो जाती है, रॉन्ग हो जाती है स्टैंड अप इंडिया स्कीम के बारे में, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग है, थर्ड स्टेटमेंट रॉन्ग है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है। हमें पता नहीं करेक्ट स्टेटमेंट करेक्ट दिख रही है, केवल एक स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है। और ये, ये इसमें मिनिस्ट्री कौन सी है, कौन सी मिनिस्ट्री ने चलाई थी? याद रखना मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने चलाई थी। कौन सी मिनिस्ट्री ने चलाई थी? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने चलाई थी। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रख लेना। केवल ग्रीन फील्ड प्रोजेक्ट के लिए कौन कौन इसमें हो सकता है। देखो इंडिविजुअल को आपको लोन दे रहे हैं, इतने आप लोन दे सकते हो अगर वो उनको मतलब मान लो कोई इंटरप्रेन्योरशिप करनी है। अगर मान लो कोई नॉन इंडिविजुअल एंटिटी है, नॉन इंडिविजुअल एंटिटी है मतलब बहुत सारे ग्रुप है, तो याद रखना 51% शेयर या तो एससी का होना चाहिए या एसटी का होना चाहिए या वुमेन का होना चाहिए, तब आप वो स्टैंड अप इंडिया स्कीम में आएगी, ठीक है। ध्यान रखना, तब उसमें लोन प्रोवाइड किया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर 97 हमारा आंसर हो जाता है ए। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके लिए? टेरिटोरियल नेक्सस के लिए। किसके लिए? टेरिटोरियल नेक्सस के लिए। डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस क्या है? तो सबसे पहले है किससे कंसर्न है, इंडियन फेडरलिज्म के बारे में बताना है। सबसे पहले determining the scope of president rule in India, determining the relationship between union and, uh, UTs, determining the scope of, uh, state legislature, uh, uh, extra territorial power to enact laws, defining relationship between the, देखो टेरिटोरी, टेरिटोरी उससे रिलेटेड ही होगा। तो डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल, uh, नेक्सस क्या है, डिटरमाइनिंग स्कोप डिटरमाइन करना है हमें स्टेट लेजिस्लेचर का कि वो एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा टेरिटोरियल पावर उनकी कितनी है लॉ लगाने की, तो उसको बोलते हैं क्या, डॉक्ट्रिन ऑफ टेरिटोरियल नेक्सस, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 98 हमारा आंसर क्या हो जाता है, सी। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ठीक है। इसका आंसर हमारा क्या हो जाता है, सी। क्वेश्चन नंबर 98 आंसर हो गया सी। आ जाते हैं नेक्स्ट पे, और मेरे ख्याल से स्क्रीन चेंज करनी पड़ेगी, ठीक है। 99, क्वेश्चन नंबर 99, क्वेश्चन नंबर 99 हमें क्या बोलता है, फर्स्ट स्टेटमेंट, दो स्टेटमेंट दे रखी है हमें। सबसे पहले doctrine of colourable legislation, doctrine of colourable legislation क्या होती है, उसमें कॉम्पिटेंसी को डिसाइड किया जाता है, बिल्कुल कॉम्पिटेंसी को डिसाइड किया जाता है। क्यों डिसाइड किया जाता है, देखो डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन होती है कि मान लो कि आपने, मान लो कि पार्लियामेंट कोई लॉ बना रही है, वो डायरेक्ट कोई लॉ बना नहीं, डायरेक्ट लॉ नहीं बना सकती, तो उसने क्या किया, इनडायरेक्ट लॉ बना दिया, तो उस इनडायरेक्ट लॉ को वॉइड माना जाएगा। इस, ये है डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन। अगर कोई आप डायरेक्ट चीज़ नहीं कर सकते तो वो आप इनडायरेक्ट भी नहीं कर सकते, वो उसको वॉइड माना जाएगा, वो है डॉक्ट्रिन ऑफ कलरेबल लेजिस्लेशन, ठीक है। फिर दूसरी चीज़ बोले, if when there is a question of determining whether a particular law relates to a particular subjects, the court look into the substance and true nature. देखो जब भी कोर्ट किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को चेक करता है कि वो मतलब पर्टिकुलर लॉ जो है वो किस सब्जेक्ट से रिलेटेड है, जब उसके सब्सटेंस और ट्रू नेचर को देखता है तो उस डॉक्ट्रिन को बोला जाता है doctrine of pith and substance. उस डॉक्ट्रिन को क्या बोला जाता है, doctrine of pith and substance. Substance तो आपको समझ में आ गया, एसेंशियल नेचर, पिथ मतलब ट्रू नेचर। तो जब उसके सब्सटेंस और पिथ को देखा जाता है तो वो है doctrine of pith and substance, ठीक है। तो ये दोनों अलग अलग है, ये स्टेटमेंट पहली भी सही दे रखी है, दूसरी भी सही दे रखी है। पहली है अब मेरी कॉम्पिटेंसी डिसाइड करने के लिए कि भाई मतलब आपकी कॉम्पिटेंसी है कि नहीं वो लॉ बनाने के लिए। Doctrine of pith and substance है कि आपके सब्जेक्ट डिटरमाइन करने के लिए कि ये चीज किस में आएगी, मान लो कि दो ने कोई लॉ बना दिया तो वो किस सब्जेक्ट के अंदर आएगा, तो वो डिटरमाइन करने के लिए doctrine of pith and substance, ठीक है। तो ये कुछ दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है, लेकिन पहले का सेकंड एक्सप्लेनेशन नहीं है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाता है, दोनों ही स्टेटमेंट सही है, लेकिन फर्स्ट का सेकंड, सेकंड का जो फर्स्ट है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 99 आंसर हो गया बी। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा किसके बारे में है, डेलीगेशन ऑफ फंक्शंस के बारे में है भाई, ठीक है। सेंटर और स्टेट के बीच में कुछ फंक्शंस को डेलीगेशन के बारे में है। सबसे पहले है with the consent of state government the parliament can delegate both executive and legislative functions to the state. बोले कि स्टेट के कंसेंट से, स्टेट गवर्नमेंट के कंसेंट से जो पार्लियामेंट है वो एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव दोनों फंक्शन स्टेट्स को डेलीगेट कर सकती है। अब मैं ना ये बताने से पहले आपको एक चीज करवाई देती हूँ। देखो सबसे पहले दो टाइप के फंक्शंस हो सकते हैं, एक होते हैं लेजिस्लेटिव जिसमें लॉ बनाना होता है, एक होते हैं एग्जीक्यूटिव जिसमें एग्जीक्यूट करना होता है। लेजिस्लेटिव सब्जेक्ट्स आपको पता है सेवन्थ शेड्यूल के अंडर आपको दिए गए हैं, ठीक है, तो ये बहुत ज़्यादा रिजिड होते हैं। जो यूनियन जिस जहाँ पे लॉ बना सकते हैं यूनियन नहीं बना सकते, स्टेट जहाँ बना सकते हैं स्टेट बना सकते हैं, और कंकरेंट है कंकरेंट ही है, ठीक है, ये काफ़ी ज़्यादा रिजिड होते हैं। यहाँ का डेलीगेशन नहीं होता है, ठीक है, ये आपका डेलीगेशन इम्पॉसिबल होता है, ठीक है, ध्यान रखना। तो ये होता है लेजिस, ये होता है मतलब लेजिस्लेटिव डेलीगेशन नहीं होता है, एग्जीक्यूटिव डेलीगेशन फंक्शंस का हो सकता है, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। लेजिस्लेटिव डेलीगेशन सब्जेक्ट्स का नहीं हो सकता, वो काफी रिजिड होता है, वो नहीं हो सकता। वैसे एग्जीक्यूटिव भी नहीं होता, लेकिन नॉर्मली मतलब प्रैक्टिस में इसको यूज कर लेते हैं, एग्जीक्यूटिव डेलीगेशन हो सकता है। अब एग्जीक्यूटिव डेलीगेशन में भी दो बातें आती हैं, दो बातें क्या आती हैं, एक होती है कंसेंट से, एक होती है बिना कंसेंट से, एक होती है कंसेंट से, एक होती है बिना कंसेंट से। मानो कि सेंटर को, सेंटर को अपना कोई काम करवाना है स्टेट से, सेंटर को अपना काम करवाना है स्टेट से, तो सेंटर का एग्जीक्यूटिव हेड कौन होता है, प्रेसिडेंट। तो प्रेसिडेंट क्या करेंगे, सबसे पहले कंसेंट लेंगे स्टेट से। प्रेसिडेंट क्या करेंगे, स्टेट गवर्नमेंट से कंसेंट लेंगे और फिर वो वहां पे स्टेट गवर्नमेंट जो है वो सेंटर के काम को एग्जीक्यूट करवा देगी, ठीक है। ऐसे ही मान लो कि स्टेट को अपना काम करवाना है सेंटर से, तो गवर्नर क्या करेंगे, किससे पूछेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट से पूछेंगे। गवर्नर किससे पूछेंगे, सेंट्रल गवर्नमेंट से कंसेंट लेंगे और वो सेंटर जो है फिर वो एग्जीक्यूट कर देगी, वो एग्जीक्यूटिव फंक्शन। कंसेंट ले रहे हैं आप एक दूसरे का, ठीक है। फिर आप अब कंसेंट नहीं ले रहे तो क्या हो सकता है, देखो सेंटर, सेंटर को अगर अपना कोई एग्जीक्यूटिव काम करवाना है, ठीक है, डेलीगेट करनी कोई एग्जीक्यूटिव पावर, कोई काम करवाना है, ठीक है, तो सेंटर क्या करेगा, अगर स्टेट से उसको कंसेंट लेनी भी नहीं है, अगर स्टेट की कंसेंट नहीं लेनी तो पार्लियामेंट लॉ बनाएगी, ठीक है, पार्लियामेंट डायरेक्टली स्टेट को बोल देगी और स्टेट को फॉलो करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये सेंटर कर सकता है। क्या स्टेट ऐसा कर सकती है कि भाई आ, मतलब बिना कंसेंट लिए सेंटर से और वो अपने एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को मनवा ले? ऐसा नहीं कर सकती, याद रखना। स्टेट के पास ये पावर नहीं है कि वो बिना कंसेंट के सेंटर के वो कोई एग्जीक्यूटिव फंक्शंस को डेलीगेट करवा ले, लेकिन सेंटर के पास ये पावर है कि वो करवा सकती है, ठीक है। बस यही चीजें दे रखी हैं इसमें भी, ऊपर भी देखो जो भी क्वेश्चन पूछा ना इसमें यही बोला गया है डेलीगेशन ऑफ फंक्शंस के बारे में। सबसे पहले स्टेट्स के स्टेट गवर्नमेंट का कंसेंट, ठीक है, स्टेट गवर्नमेंट के कंसेंट से जो पार्लियामेंट है बोल रहे हैं वो डेलीगेट कर सकती है एग्जीक्यूटिव और लेजिस्लेटिव फंक्शन दोनों। अभी बताया केवल एग्जीक्यूटिव, लेजिस्लेटिव नहीं कर सकती, तो फर्स्ट स्टेटमेंट रॉन्ग हो गई। सेकंड है the governor of a state may with the consent of central government entrust to that government any of the executive function of the state. बोले कि गवर्नर ऑफ द स्टेट, कोई भी स्टेट के गवर्नर सेंट्रल गवर्नमेंट के कंसेंट से, इसका मतलब स्टेट गवर्नमेंट को कोई काम करवाना है, entrust to that government, central government को इंटरेस्ट करते हैं any of the executive function of state, बिल्कुल कोई भी एग्जीक्यूटिव फंक्शन स्टेट का कंसेंट से कर सकते हैं, बिना कंसेंट के नहीं कर सकते, ध्यान रखना। तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमें बतानी करेक्ट स्टेटमेंट, तो दोनों state sorry first statement wrong है, सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, तो हमारा आंसर क्या आ जाता है बी, ठीक है। तो हमारा इसका आंसर क्या हो गया बी। तो इसी नोट पे आज के हमारे जो टोटल हंड्रेड क्वेश्चंस हो जाते हैं या फिफ्टी क्वेश्चन जो होते हैं वो जाते हैं कंप्लीट। और गाइज आज की जो वीडियो है वो मैंने बनाई है दूसरी बार, ठीक है। पहली बार में पूरी वीडियो करप्ट हो गई है, पहली बार में आवाज आई नहीं, ठीक है, केवल वीडियो रिकॉर्ड हुई है, आवाज नहीं आई।
फिर सोचा कि क्या करूँ मैं, अब वॉइस दूँ, वॉइस देने में उतना ही टाइम लगेगा, तो मेरे को लगा कि भाई उतनी आ, मतलब आगे पीछे आवाज़ हो जाती है तो मैं वो नहीं दे पाऊंगी, तो मेरे को लगा कि भाई फिर से वीडियो बनानी चाहिए, ठीक है। तो आज ये वीडियो लेट इसलिए हुई है क्योंकि भाई वीडियो बनी ही नहीं, ठीक है, वीडियो डिलीट हो गई, बनाई तो थी मैंने, तो बस वही है। आज ऑफिस में ही मेरे को वीडियो बनाई और वो भी डिलीट हो गई, ठीक है। नॉर्मली तो घर से ही बनाती हूँ। तो चलिए भाई इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं। आपको वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कर लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, अपने फ्रेंड्स में शेयर कर देना, ठीक है। तो चलिए इसी नोट पे आज का लेक्चर खत्म करते हैं। Thank you very much, bye bye guys. और जरूर से जरूर वीडियो को सब्सक्राइब करके जाना, वीडियो को लाइक करके जाना, और जितने भी आपके मार्क्स हो उसको कमेंट बॉक्स में लिख के जाना, ठीक है। तो चलिए इसी नोट पर लेक्चर खत्म करते हैं। Thank you very much, bye bye.